चलो तो मेरा यूट्यूब पे भी लाइव है, एक बार यूट्यूब वाले बच्चों मुझे बोल दो बस, आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? एम आई ऑडिबल? सारी चीज़ें प्रॉपरली चल रही है? यस और नो? जल्दी से मुझे बोलो प्लीज, चैट सेक्शन में बोल दो।
Yes sir.
यूट्यूब पे भी आ रही है आवाज़, जीमीट पे भी आ रही है, प्रॉपर सब चल रहा है? यूट्यूब पे एक बार चेक कर ले। ओके ठीक है, तो यूट्यूब पे भी आ रही है आवाज़, कोई दिक्कत नहीं है, और जीमीट पे भी अच्छे से चल रहा है, ठीक है। चलो तो फिर अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चों अपने लेक्चर को, राइट? ओके यस, तो सबसे पहले Hello Everyone दोस्तों, आप सभी लोगों को very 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 good evening. मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग वहाँ पे बहुत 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 अच्छे होंगे, ठीक है। कोशिश करना कि जो भी हमारा वहाँ पे क्लासेस का टाइमिंग है वो सारे टाइमिंग पे आप लोग पंक्चुअल रहो, ओके। मेरा जो भी क्लास होगा मैं वहाँ पे 99% जो भी मैं स्टार्ट करूँगा पूरा टाइम पे ही अपना स्टार्ट होगा, तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा टाइमिंग को फॉलो करो। मतलब क्या होगा ना कि अपने पास जो भी एक घंटे का टाइम है तो उसके अंदर कैसा है कि मैं आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से बता पाऊंगा, पढ़ा पाऊंगा और आप लोगों को भी अच्छे से समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें, राइट। सो, अ, अभी कैसे करेंगे देखो यार, जो भी बच्चे जी मीट पे मेरे साथ कनेक्टेड है, राइट, अ, एक बार मैं देख लेता हूँ यहाँ पे, यस, तो जो भी बच्चे जी मीट पे कनेक्टेड है और, अ, जो भी स्टूडेंट्स मतलब यूट्यूब पे देख रहे हैं, ओके, तो आप सभी लोगों को रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आपको वहाँ पे अगर कोई भी डाउट रहेगा तो यूट्यूब वाले बच्चों का भी वहाँ पे मेरा चैट सेक्शन ऑन है, तो आप लोग मुझे चैट सेक्शन में पूछ लेना। जो भी बच्चे जी मीट पे कनेक्टेड है तो वहाँ पे आप लोग मुझे जी मीट पे पूछ लेना, ओके। तो, अ, अभी अपन आज का जो भी लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। सो देखो बच्चों, अगर आप वहाँ पे मेरा आप लोगों ने वहाँ पे फर्स्ट लेक्चर अगर देखा होगा जो मैंने परसों वहाँ पे लिया था, कल ईद के लिए, ईद के वजह से मैंने आप सभी लोगों को वहाँ पे छुट्टी दे दिया था, तो कोई टेंशन नहीं है, मतलब सारी चीजें हो जाएगी एकदम अपने अच्छे से, राइट। सो देखो अभी, अ, मेरा जो भी ना वहाँ पे लास्ट लेक्चर था, लेक्चर नंबर 1, अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो पहले वो जरूर देखना, क्योंकि उसके अंदर वहाँ पे मैंने आप सभी लोगों के साथ आप लोगों का अकाउंट्स का जो सिलेबस है जो आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ में वहाँ पे पढ़ना है, तो वहाँ पे आप लोगों को अकाउंट्स के अंदर कौन सी कौन सी, अ, चैप्टर्स पढ़ने वो मैंने वहाँ पे आप लोगों को बोला था। उसके साथ साथ मैंने वहाँ पे आप सभी लोगों के साथ अपना जो अकाउंट्स नाम के सब्जेक्ट में जितने भी चैप्टर्स उसका वेटेज क्या रहेगा वो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। साथ साथ में, अ, आप लोगों को मैंने ना जो भी अपना क्या बोलते हैं उसको यार, यूट्यूब पे आवाज़ नहीं जा रही, एक बार देख ले, ठीक है, जो भी अपना वहाँ पे मतलब, अ, आ रही ना आवाज़, मतलब आवाज आ रही है प्रॉपरली, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सब ओके। तो सुनो मेरी बात, वहां पे मैंने आप सभी लोगों को है ना अपना जो पेपर पैटर्न वगैरह होता है, तो पेपर पैटर्न वगैरह क्या था वो सारी चीजें मैंने आप लोगों के साथ वहां पे डिस्कस कर ली थी, ठीक है। सो, चलो, तो अभी आज का जो भी मेरा लेक्चर होगा ना बच्चों, तो आज की इस लेक्चर के अंदर यहाँ पे मैं आप सभी लोगों को प्लीज अच्छे से ध्यान देना, राइट। तो आज का जो भी मेरा लेक्चर है ना, तो आज की इस लेक्चर के अंदर वहां पे मैं आप सभी लोगों को सबसे पहले जो भी अपन ने लास्ट लेक्चर में वहां पे देखा था उसकी बात थोड़ी सी हम वहां पे ये कर देंगे, क्या बोलते हैं उसको, रिवाइज कर लेंगे। और वो रिवाइज होने के बाद वहां पे जो भी अपने फीचर्स मतलब आगे की जो चीजें वो आप लोगों को मैं सिखा दूंगा, ठीक है। सो देखो बच्चों, लास्ट लेक्चर के अंदर वहां पे मैंने आप सभी लोगों का जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है class 12 अकाउंट का, जिसका नाम है introduction to partnership and partnership final accounts, तो ये वाला चैप्टर मैंने वहां पे आप सभी लोगों का स्टार्ट किया था, जिसके अंदर वहां पे मैंने आप सभी लोगों को एग्जैक्टली पार्टनरशिप क्या होता है उसके बारे में बोला था। तो देखो इतना याद रखना कि जब भी वहां पे हम लोगों को कोई भी बिजनेस करना होता है ना, तो वहां पे एक पॉसिबिलिटी क्या है कि वहां पे हम लोग खुद अकेला बिजनेस कर सकते हैं। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि वहां पे अकेला अगर नहीं पॉसिबल है तो वहां पे हम लोग दो या दो से ज्यादा लोग एक साथ आएंगे और वहां पे बिजनेस करेंगे, उसको हम पार्टनरशिप बोलते हैं। और अगर उससे बड़ा करना होगा तो वहां पे हम लोग कंपनी को फॉर्म करेंगे और फिर वहां पे हम लोग बिजनेस करेंगे, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे जो बात कर रहे हो पार्टनरशिप के बारे में बात करें तो इतना याद रखना दोस्तों कि जब भी दो या दो से ज्यादा लोग एक साथ आके वहां पे बिजनेस करते हैं उसको हम लोग वहां पे पार्टनरशिप बोलते हैं। अभी जो पार्टनरशिप होता है ना, तो वो सारी चीजों के लिए या वो सारी चीजों को गवर्न करने के लिए वहां पे हमारे पास एक एक्ट होता था जिसको हम लोग वहां पे बोलते थे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, ठीक है। तो इतना याद रखना बच्चों कि ये चैप्टर का अकाउंटिंग करते समय वहां पे हम लोगों को जो भी अपना इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है, ओके, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट जो भी है वो हम लोग उसके अंदर जो भी हम लोगों को उन्होंने प्रोविजंस दिए हुए वो सारे प्रोविजंस वहां पे हम लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद देखो मैंने आप लोगों को वहां पे बोला था दोस्तों कि जो भी लोग हमारे पार्टनरशिप में होते हैं ना, तो वो स्पेसिफिक पर्सन को वहां पे हम लोग पार्टनर बोलते हैं, और सारे पार्टनर को मिला के जो कलेक्टिवली बनता है उसको हम वहां पे फर्म बोलते थे, ओके। अभी देखो यार, जो भी पार्टनरशिप का डेफिनेशन है ना, वो डेफिनेशन हम लोगों को उन्होंने दिया हुआ है सेक्शन नंबर 4 के अंदर। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बोला था section number 4 of the Indian partnership act 1932 के अंदर हम लोगों को पार्टनरशिप का डेफिनेशन उन्होंने दिया हुआ था, ओके। फिर उसके बाद वहां पे हम लोगों ने फीचर्स ऑफ पार्टनरशिप में देखा था कि वहां पे पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट होना जरूरी है। एग्रीमेंट जो भी एक तो ये ओरली भी हो सकता है, राइटिंग में भी हो सकता है। अगर मान लो एग्रीमेंट वहां पे राइटिंग में रहेगा, ओके, तो उसको वहां पे हम लोग बोलते थे पार्टनरशिप डीड या आर्टिकल्स ऑफ पार्टनरशिप। यस और नो, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में बोली थी।
उसके बाद वहां पे मैंने आपको बोला था कि जब भी हम लोगों को वहां पे पार्टनरशिप करना होगा तो कम से कम दो लोग चाहिए, मैक्सिमम पचास लोग वहां पे हो सकते हैं पार्टनरशिप के अंदर। उसके बाद वहां पे मैंने आप लोगों को बोला था कि पार्टनरशिप अगर हम लोगों को वहां पे करना है तो वो केस में वहां पे हमारा जो बिजनेस है वो लॉफुल बिजनेस होना चाहिए, कोई भी इलीगल बिजनेस का वहां पे पार्टनरशिप नहीं बन सकता है, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो आप लोग वहां पे बोल रहे हो हम कोई इलीगल एक्टिविटी करते हैं, जैसे मान लो स्मगलिंग करते हैं, किसी का किडनैपिंग करते हैं, ओके, तो वो सारी चीजों का पार्टनरशिप वहां पे नहीं बन सकता। उसके बाद वहां पे मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर पार्टनर जब भी वहां पे साथ में आके बिजनेस करेगा तो बिजनेस करने के बाद बिजनेस में से एक तो हम लोगों को प्रॉफिट होगा या बिजनेस में से वहां पे हम लोगों को लॉस होगा। तो जो भी प्रॉफिट या लॉस वहां पे हम लोगों को होगा ना, तो वो प्रॉफिट और लॉस वहां पे पार्टनर क्या करेगा, एक तो उन्होंने जो भी वहां पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो डिसाइड किया हुआ है, जैसे ए और बी दो लोग पार्टनर है और वो दोनों ने डिसाइड किया कि बाबा वहां पे हम लोगों का जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा ना, वो प्रॉफिट और लॉस मान लो ए बोल रहा है मैं सिक्सटी परसेंट लूंगा और बी बोल रहा है मैं फोर्टी परसेंट ले लूंगा, तो ये हो गया उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो अगर पहले से डिसाइडेड रहेगा तो फिर वो रेशो में करेंगे, और अगर कुछ भी नहीं डिसाइडेड रहेगा तो आधा आधा होगा। अगर दो पार्टनर रहेंगे तो फिफ्टी फिफ्टी होगा, तीन पार्टनर अगर रहेंगे तो one third one third one third होगा, चार पार्टनर अगर होंगे तो पच्चीस टक्का पच्चीस टक्का पच्चीस टक्का पच्चीस टक्का ऐसे वहां पे होगा। समझ में आ रहा है ना मैं आप लोगों को क्या बोल रहा हूँ, ओके। उसके बाद देखो यार, अगर हम लोगों को आप मान लो कि पार्टनरशिप बना के अगर बिजनेस करना है तो वो केस में पार्टनरशिप के केस में कैसा होता है कि अ, अगर आप लोग महाराष्ट्र में अगर पार्ट, मतलब पार्टनरशिप बना के बिजनेस करना चाहते हो तो महाराष्ट्र के अंदर पार्टनरशिप बना के अगर आपको बिजनेस करना है तो वो केस में आप लोगों को उसका रजिस्ट्रेशन जो है वो आप लोगों को करना जरूरी है। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? और रजिस्ट्रेशन जब भी हम लोगों को करना है तो वो केस में उसके लिए हमारा जो एग्रीमेंट होना चाहिए पार्टनर्स के बीच का, वो एग्रीमेंट वहां पे हमेशा अपना रिटर्न एग्रीमेंट होना चाहिए, जिसको हम पार्टनरशिप डीड बोलते हैं। बिना पार्टनरशिप डीड का वहां पे रजिस्ट्रेशन हो सकता है क्या, मुझे बोलो? नहीं हो सकता। उसके बाद वहां पे हम लोगों ने ये देखा था दोस्तों कि पार्टनरशिप के अंदर जो भी पार्टनरशिप में एसेट्स वगैरह होंगे ना, मतलब बिजनेस के जो भी बिल्डिंग होगा, मान लो बिजनेस का जो भी मशीनरी वगैरह होगा, तो ये सारे चीजों के अंदर पार्टनर्स का इक्वल राइट रहेगा। इक्वल मतलब वो ज्वाइंट ओनरशिप रहेगा। ऐसा नहीं कि बाबा मतलब मैं अकेला चाहिए तब वो बिल्डिंग को बेच सकता हूँ, ऐसा नहीं होगा। हर एक पार्टनर का वहां पे राइट होगा, समझा। उसके बाद मैंने आप लोगों को वहां पे बोला था कि एक पार्टनर जो है ना वो दूसरे पार्टनर का एजेंट होता है, समझा क्या। जैसे मान लो ए और बी ये दो लोग पार्टनर है, तो वहां पे ए नाम का पार्टनर है ना, ये बी नाम के पार्टनर का एजेंट होगा, या बी नाम का पार्टनर ए नाम के पार्टनर का एजेंट होगा। समझ में आ रहा है मैं आपको क्या बोल रहा हूं? तो पार्टनर के बीच का जो रिलेशनशिप है वो एजेंट का रहेगा। बट मैं अगर मान लो एक पार्टनर हूं तो आउटसाइडर जो भी रहेंगे ना, आउटसाइडर समझ में आता है ना आप लोगों को, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैंने किसी को तो भी उधारी पे माल बेचा तो वो पर्सन मेरा डेटर बन जाएगा। अरे यस और नो बच्चों, जो भी पर्सन को मान लो मैं उधारी पे माल बेचता हूँ तो वो पर्सन के पास से मुझे फ्यूचर में पैसा लेना है, मतलब वो पर्सन वहां पे मेरा डेटर होगा, यस और नो। तो इतना याद रखना कि आउटसाइडर के लिए पार्टनर जो भी होता है वो ओनर होता है, इतना समझ में आएगा पक्का, मतलब प्रिंसिपल होगा, ओनर मतलब प्रिंसिपल होगा, ठीक है। तो for outsider partner will be principal and for another partner partner will be agent, okay. उसके बाद देखो यार वहां पे ना जब भी अपना मतलब ऐसा हो सकता है कि बाबा वहां पे पार्टनर्स बोलेंगे कि अभी हम लोगों को क्या करना है, हमारा जो भी पार्टनरशिप है ना उसको अभी हम लोगों को बंद करना है, अभी हम लोगों को पार्टनरशिप का बिजनेस कंटिन्यू नहीं करना है, तो उसको हम लोग वहां पे बोलेंगे डिसोल्यूशन। डिसोल्यूशन मतलब पार्टनरशिप का जो बिजनेस है, पार्टनरशिप बना के जो हम कर रहे हैं वो अभी हम लोगों को बंद करना है, तो वो करना चाहे तो बंद कर सकते हैं क्या, कर सकते हैं, लेकिन उसके केस में हम लोगों को वहां पे चौदह दिन का क्या करना पड़ेगा मुझे बोलो, एडवांस में वहां पे नोटिस देना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा कि बाबा हम आगे आने वाले टाइम में पार्टनरशिप को बंद करने वाले। एटलीस्ट आपको कितने दिन पहले बोलना पड़ेगा पार्टनरशिप बंद करने के, फोर्टीन डेज पहले वहां पे आप लोगों को बोलना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो बच्चों इतनी जो सारी बातें थी ना वो मैंने आप लोगों के साथ लास्ट लेक्चर में वहां पे की थी, और ये आप लोगों को मैंने अभी पांच मिनट में सारी चीजें रिवाइज करके दे दी, राइट। तो यहां तक आप लोगों को कोई डाउट अगर रहेगा तो मुझे पूछो जल्दी से प्लीज। क्या यहां तक आप लोगों को कोई डाउट है क्या, मुझे बताओ जल्दी से फटाफट। यूट्यूब वाले स्टूडेंट, जीमीट वाले स्टूडेंट्स, कोई डाउट है? मैं वापस बोल रहा हूँ जीमीट वाले बच्चों प्लीज आपकी वीडियोस ऑन रखना आपको मैंडेटरी है, ओके। आप लोगों के वीडियोस मुझे मैंडेटरीली ऑन चाहिए, एक भी बार अगर ऑन नहीं रहेंगे तो मैं आपको रिमूव कर दूंगा, समझ रहे हो? क्योंकि जीमीट पे लेक्चर लेने का मेरा इंटेंशन सिर्फ एक ही है कि आप लोगों का ध्यान एक नहीं है, मुझे भी तो समझना चाहिए ना। अगर आप लोग वीडियो ऑफ रखोगे तो वहां पे मुझे ध्यान में आएगा कि मुझे बताओ, नहीं आएगा, आप मुझे नहीं दिखोगे, राइट। तो वो केस में फिर मुझे रिमूव करना पड़ेगा आपको। तो मैं लास्ट बार बोल रहा हूँ प्लीज आपके वीडियोस ऑन रखो। अभी देखो आ, आगे ना आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे पार्टनरशिप डीड के बारे में, ओके। तो अभी पार्टनरशिप डीड क्या रहता है बच्चों, समझ लो कि पार्टनर्स के बीच में वहां पे जो भी रिटर्न एग्रीमेंट होगा ना, तो वो रिटर्न एग्रीमेंट हम वहां पे जो डॉक्यूमेंट पे बनाएंगे, समझ में आ रहा है ना। अभी क्या होता है जनरली जो पार्टनरशिप के बीच का जो एग्रीमेंट होता है ना, वो हम लोग वहां पे बनाते हैं एक स्टैम्प पेपर पे, जो सौ रुपया का स्टैम्प पेपर होता है। स्टैम्प पेपर समझ में आता है ना आप लोगों को, कभी आपने सुना होगा, अगर नहीं देखा होगा तो आपके घर वालों को बोल देना पापा चलो अपने घर के कागज पत्र बताओ मुझे जल्दी से, ठीक है, समझ रहे हो। तो वो टाइम पे आप लोगों को ध्यान में आएगा स्टैम्प पेपर कैसा है, राइट। तो ऐसा स्टैम्प पेपर होता है वहां पे सौ रुपया का, और उसके ऊपर वहां पे जो भी आ, हम लोगों के टर्म्स एंड कंडीशन है पार्टनर्स के बीच के, वो सारे टर्म्स एंड कंडीशन इसके अंदर वहां पे लिखे हुए रहेंगे। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ओके। अभी देखो यार, तो सबसे पहले इतना याद रखना कि पार्टनरशिप डीड को वहां पे और एक नाम है जिसको अपन बोलते हैं वहां पे आर्टिकल ऑफ पार्टनरशिप। क्या बोलते हैं मुझे बोलो? आर्टिकल ऑफ पार्टनरशिप वहां पे बोलते हैं। तो अभी ना हम लोग वहां पे देखेंगे कि एग्जैक्टली सर जब भी आप ये वहां पे पार्टनरशिप डीड वगैरह बनाओगे तो पार्टनरशिप डीड के अंदर वहां पे एग्जैक्टली क्या कंटेंट होगा। ओके, पार्टनरशिप डीड के अंदर वहां पे एग्जैक्टली क्या कंटेंट होगा, उसमें कौन सी कौन सी चीजें लिखी रहेंगी, तो अभी अपन वो सारी चीजें यहाँ पे देखने वाले हैं। देखो दोस्तों, सबसे पहले ना पार्टनरशिप डीड के अंदर रहेगा name and address of the firm. क्या रहेगा मुझे बोलो? Name and address of the firm, ठीक है। मतलब क्या समझो, जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों मैंने क्या किया, मान लो मेरा एक फ्रेंड है जिसका नाम है नकुल, ओके, तो वहां पे मैंने क्या किया दोस्तों, नकुल के साथ वहां पे हमने, हम दोनों ने वहां पे मिलके एक बिजनेस स्टार्ट करने की बात की, ओके। तो अभी हम लोगों ने वहां पे हमारे बिजनेस का नाम डाला, मान लो फॉर एग्जांपल दोस्तों, मैं नाम ही भूल जाता हूँ यार, है क्या कोई अच्छा नाम बोले यार मुझे एक बार, मतलब क्या है कि वो सारी चीजें मुझे आ, हमेशा के लिए, हाँ मान लो फॉर एग्जाम्पल दोस्तों हम लोगों ने वहां पे हमारे बिजनेस का नाम डाला गड़बड़ वाला एंड कंपनी। क्या डाला बोलो? गड़बड़ वाला एंड कंपनी। मान लो ये हमारे पार्टनरशिप का नाम है, ठीक है, समझ रहे हो आप लोग। तो यहाँ पे क्या होगा ना, डॉक्यूमेंट के अंदर पहले हम लोग लिखेंगे कि गड़बड़ वाला एंड कंपनी हमारे वहां पे पार्टनरशिप का नाम है और उसका एड्रेस है मान लो for example X Y Z Ahmednagar, ठीक है, समझ रहे हो। मान लो वहां पे मैंने एड्रेस डाला, तो यहाँ पे इतना आप लोग याद रखना दोस्तों कि मुझे वहां पे क्या करना है, सबसे पहले हमारे जो पार्टनरशिप के बिजनेस का नाम रहेगा वो, और साथ साथ में हमारे पार्टनरशिप का जो भी एड्रेस रहेगा, दोनों चीजें वहां पे मुझे लिखना पड़ेगा। सेकंड वहां पे मुझे लिखना पड़ेगा पार्टनर्स कौन कौन है। जैसे यहाँ पे पार्टनर कौन है, मान लो मेरा नाम है सारंग, मान लो मतलब मेरा नाम वही है ना, sarang gujarathi, राइट। और सेकंड कौन है, मान लो मेरा नकुल है, तो उसका सरनेम मान लो फॉर एग्जाम्पल शिंदे, तो नकुल शिंदे मान लो वहां पे मेरा फ्रेंड है। तो हम लोग क्या करेंगे, मेरा भी नाम लिखेंगे, नकुल शिंदे का भी नाम लिखेंगे। मान लो मेरे घर का जो एड्रेस है वहां पे मान लो कापड़ बाजार है, एक एरिया है नगर के अंदर, उसको हम लोग कापड़ बाजार बोलते हैं, तो वो मान लो मेरा घर है वहां पे, ओके। और मान लो मेरा जो फ्रेंड है वो मान लो वहां पे रहता है सावेडी में। तो ऐसे दो एरिया है जिसके हम मतलब समझ रहे हो ना आप लोग मैं क्या बोलना चाहता हूँ, राइट। तो वो सारी चीजें आएगी। उसके बाद यहाँ पे आएगा कैपिटल कंट्रीब्यूशन। अभी देखो दोस्तों, जब भी हम वहां पे एकदम शांत बैठने का, जब भी वहां पे हम लोग पार्टनरशिप का बिजनेस चालू करेंगे तो वो टाइम पे कुछ पैसा मुझे लगाना पड़ेगा, कुछ पैसा नकुल को वहां पे लगाना पड़ेगा, बराबर है क्या। तो अभी मान लो फॉर एग्जांपल मैंने मेरे बिजनेस के अंदर दो लाख रुपया लगाया और नकुल ने मान लो अपने पार्टनरशिप में दो लाख रुपया लगाया। तो हर एक, देखो जरूरी नहीं बच्चों की हर एक पार्टनर वहां पे सेम कैपिटल लगाए, ऐसा भी हो सकता है कि वहां पे कोई पार्टनर ज्यादा पैसा लगाएगा, कोई पार्टनर कम पैसा लगाएगा, या दोनों पार्टनर एक जैसा पैसा लगाएंगे, ठीक है। अभी थोड़ा सा दिमाग लगा के आप मुझे एक बात बोलो, मान लो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मेरे बिजनेस के अंदर पांच लाख रुपया लगा रहा हूं, ओके, और मान लो मेरा जो फ्रेंड है वो बिजनेस के अंदर वहां पे तीन लाख रुपया लगा रहा है, तो मुझे एक बात बोलो, क्या ये केस में फिर हमारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल अगर रहेगा तो क्या सही बात है क्या, मुझे बताओ? मैं लगा रहा हूं पांच लाख, मेरा दोस्त लगा रहा है तीन लाख, तो ये केस में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो सेम रहना अच्छी बात नहीं है, मतलब गलत हो जाएगा वो, राइट। तो फिर इसके लिए वहां पे एक और एक चीज आती है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वगैरह, बहुत सारी चीजें हम वहां पे आने वाले टाइम में पढ़ने वाले। इतना याद रखो अभी यार दोस्तों कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वहां पे जो पार्टनर्स के बीच में म्यूचुअली डिसाइडेड रहेगा वो रहेगा, और अगर कुछ भी नहीं वहां पे म्यूचुअली डिसाइडेड रहेगा तो वो केस में वहां पे इक्वल रह सकता है। इतना याद रहेगा कि मुझे बताओ। अच्छा, अभी तक का जितना भी मेरा डिस्कशन आप लोगों के साथ वहां पे हुआ उसमें कोई डाउट है आप लोगों को? झेप रहा है सारी चीजें, दिमाग में जा रही है पक्का? जो भी पॉइंट पे आपको लगे ना सर ये टॉपिक या ये पॉइंट नहीं समझा तो आप मुझे तुरंत पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। अभी नेक्स्ट देखो बच्चों, आगे उन्होंने वहां पे दिया है रेशो इन विच, मतलब प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या होगा वो अपन लिखेंगे, साथ साथ में राइट ड्यूटी एंड लाइबिलिटी, मतलब क्या, अभी देखो यार हर एक पार्टनर जो है उसका कुछ ना कुछ अधिकार रहेगा कि नहीं रहेगा भैया पार्टनरशिप फर्म में, तो क्या क्या अधिकार वो पार्टनर के पास है वो अपन लिखेंगे। हर एक पार्टनर का क्या ड्यूटी है, ड्यूटी समझ में आता है ना, मतलब क्या काम है, उसके पास कितना कंट्रोल है बिजनेस का, वो अपन वहां पे लिख सकते हैं। लाइबिलिटीज क्या रहेगी, अभी देखो यार फॉर एग्जाम्पल मान लो अगर मेरा और उसका एग्रीमेंट हुआ भैया कि हम भले ही पार्टनर है, लेकिन मान ले कि तेरा अगर कोई पर्सनल अगर तू काम करेगा, राइट, और उसके रिलेटेड अगर कोई लाइबिलिटी रहेगा तो वो तेरी जिम्मेदारी, वो मेरी नहीं है, तो उसके रिलेटेड भी आप पे चीजें हो सकती है। उसके आगे provisions related to admission, retirement, death, अभी कैसा रहता है समझो। देखो बच्चों ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। अभी देखो यार अपने पार्टनरशिप में अभी कौन है, पहला पार्टनर मैं हूं और दूसरा पार्टनर मेरा फ्रेंड नकुल है, बराबर। अभी हम लोगों को वहां पे लगने लगा कि यार हम दोनों से ना वहां पे बिजनेस मैनेज नहीं हो रहा है, अभी हमारा जो बिजनेस है और बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, तो एक टाइम ऐसा आएगा ना यार कि जहां पे मुझे लगेगा कि और लोग मेरे साथ वहां पे चाहिए, होगा क्या नहीं होगा मुझे बताओ, ऐसा होगा। तो जो भी पॉइंट पे हम लोगों को लगे ना कि और एक पर्सन मुझे मेरे बिजनेस में वहां पे चाहिए, तो वो केस में मान लो फॉर एग्जांपल मैंने वहां पे सोचा कि क्यों ना मैं वहां पे समझो प्रीति मैडम को हमारे बिजनेस में एज अ पार्टनर करके ले लेता हूं मैं, समझा क्या। बट अभी देखो यार कि अगर एग्रीमेंट के टाइम पे अगर ऐसा हमने पहले से डिसाइडेड रहेगा ना कि अगर सारंग तेरे को अगर अकेला लगे ना कि तुझे प्रीति मैम को लेना है तो तू वहां पे प्रीति मैम को ले सकता है, मतलब मैं मेरे मर्जी से कर सकता हूं। अगर ये हमारा पहले से डिसाइडेड रहेगा तो वही केस में मैं वहां पे अकेला मेरी इच्छा रहेगी तो मैं प्रीति मैम को ले पाऊंगा। लेकिन अगर एग्रीमेंट में हमने लिखा हुआ नहीं है कुछ भी, तो वो केस में जब तक वो भी हाँ नहीं बोलेगा तब तक मैं नहीं ले पाऊंगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो आप मान लो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड आपका हो गया, ठीक है, आपने वहां पे क्या किया, तो कोई दूसरे आउट ऑफ स्टेशन जाके आपके एजुकेशन के लिए जाने का आपने डिसाइड किया। अभी वहां पे क्या हुआ, आपके पापा ने आप लोगों को है ना मान लो एक फ्लैट लिख के दिया किराए पे, ओके, और मान लो वहां पे आप और आपका एक भाई बहन कोई तो भी रहते हैं। अभी कल जाके मान लो आपको लगा कि यार जैसे मान लो शबनम दीदी है, उसकी दोस्त मान लो वही सिटी में आना चाहती है, ओके, उसका नाम है मान लो फॉर एग्जाम्पल अल्फिया। अभी अल्फिया शबनम को बोल रही है, शबनम यार एक काम करूँ क्या, मैं भी तेरे फ्लैट पे वहां पे रहने को आऊँ क्या? तो अभी देखो यार, अगर सिर्फ जब तक उसकी जो बहन है, मतलब शबनम के साथ जो भी उसकी दीदी रह रही है उसके फ्लैट में पहले से, जब तक ये दोनों की इच्छा नहीं होंगी तब तक क्या शबनम उसको लेके आ सकती क्या, मुझे बोलो, फ्लैट में नहीं लेके आ सकती। तो वही सेम चीज है तुम्हारे पार्टनरशिप में एप्लीकेबल है। अगर समझो पहले से ही अगर ऐसा रहेगा, शबनम बोलेगी मेरे को चाहिए तो मैं लेके आऊंगी, बाद में तेरा नहीं चलेगा, मतलब पहले से एग्रीमेंट में डिसाइडेड है, तो फिर अकेले लेके आ सकती क्या? लेके आ सकती। लेकिन अगर कुछ भी नहीं रहेगा तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, with the consent of all partners. क्या बोलते हैं इसको हम लोग बच्चों, टेक्निकल वर्ड में अगर आप लोगों को मैं यहाँ पे बोलूं तो इसको हम बोलते हैं कंसेंट होना चाहिए। कंसेंट मतलब क्या, एग्रीमेंट होना चाहिए। दोनों पार्टनर वहां पे एग्री रहेंगे या जितने भी पार्टनर्स एग्री मतलब वहां पे है, जब तक वो सारे पार्टनर्स हाँ नहीं बोलते ना तब तक आप एडमिशन नहीं कर सकते, नए पार्टनर को नहीं ले सकते। समझ में आ रहा है पक्का? ठीक है। नेक्स्ट आगे क्या दिया, सैलरी और कमीशन। मतलब क्या, देखो ये छूट गया मेरा rate of interest on capital वगैरह, ये आपको मैं बोलता हूं, समझ लो मेरी बात। अभी देखो बच्चों, मान लो मेरा पार्टनरशिप का बिजनेस है, ठीक है, ये मान लो मेरा क्या है मुझे बताओ, बिजनेस है, ओके। अभी मैंने क्या किया, मेरे पार्टनरशिप के बिजनेस के अंदर मैंने खुद ने वहां पे कितने पैसे लगाए थे बच्चों, पांच लाख रुपया लगाया था, मैंने लगाए थे पांच लाख, और मेरा जो दो, दोस्त है नकुल, उसने कितने लगाए थे, तीन लाख लगाए थे, बराबर है क्या? अभी हम लोगों को ये पार्टनरशिप के एग्रीमेंट में पहले से डिसाइड करना पड़ेगा कि हमें, हमने मतलब हमारे जो भी पार्टनर्स है, तो हमारे पार्टनर्स ने जो भी उसके बिजनेस में पैसे को इन्वेस्ट किया है, मतलब जो कैपिटल को लगाया हुआ है, ओके, तो ये कैपिटल के ऊपर वहां पे बिजनेस को पार्टनर को कोई इंटरेस्ट देना है क्या नहीं देना है, ये पहले से डिसाइडेड होना चाहिए। ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? मान लो फॉर एग्जाम्पल मैंने पांच लाख लगाए, नकुल ने तीन लाख लगाए और कुछ भी डिसाइडेड नहीं है, तो कल जाके मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि नकुल मैंने जो पांच लाख लगाए ना तो बिजनेस के पास से मैं उतना उसके ऊपर दस टक्का इंटरेस्ट लूंगा, ऐसा बाद में नहीं बोल सकते। आपने अगर पहले एग्रीमेंट में लिखा होगा तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर को मिलेगा। अभी कॉमन सेंस लगा कि मुझे बताओ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मतलब क्या, पार्टनर ने उसके बिजनेस के अंदर जो भी कैपिटल को लगाया हुआ है वो कैपिटल के ऊपर पार्टनर को इंटरेस्ट मिलेगा। तो कौन देगा पार्टनर को इंटरेस्ट? बिजनेस देगा।
समझ में आ रहा है ना मैं? तो जब भी मैं आप लोगों को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोलूंगा मतलब पार्टनर को मिलेगा और बिजनेस देगा, ऐसे समझना है आप लोगों को, समझा क्या? तो अगर कुछ भी डिसाइडेड नहीं रहेगा तो क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर को मिल सकता है क्या, मुझे बताओ? नहीं मिल सकता। और अगर पहले से डिसाइडेड रहेगा तो मिल सकता है क्या, मुझे बोलो? मिल सकता है। समझ में आ रहा है पक्का मैं आपको क्या बोल रहा हूं, क्लियर है क्या बताओ? बहुत सिंपल है, बिल्कुल टफ नहीं है, ठीक है। इसके आगे ना मैं आप लोगों को एक बहुत प्यारा टॉपिक सिखाऊंगा जिसका नाम है provisions of partnership act, okay. तो वो केस में हम लोग और डिटेल में सारी चीजें देखेंगे। अच्छा ये सर ये सारी चीजें हम लोगों को आप क्यों बता रहे हो, हम तो अकाउंट्स पढ़ रहे हैं, आप तो लॉ पढ़ा रहे हो। देखो यार कैसा है मालूम है क्या कि जब भी हम वहां पे पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट्स का क्वेश्चन करेंगे ना, तो वो टाइम पे आप लोगों को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का एक एडजस्टमेंट आएगा, बराबर। तो अगर वहां पे समझो ऊपर ऐसा लिखा रहेगा देयर इज नो एग्री या there is no agreement between the partners related to the interest on capital, तो whether mister X will be eligible for the interest on capital, yes और नो, ट्रू और फॉल्स, आ सकता है कि नहीं आ सकता है मुझे बताओ। या ऐसा भी थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों को कि A and B are partners into the business, okay, A has invested twenty two lakhs and B has invested 1 lakh, there is no agreement, uh, related to the interest on capital in the partnership deed. Later on A is demanding for the interest on capital at the rate 10%, okay, तो whether A will succeed or not या whether A's demand is valid or not, आप लोगों को ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, आ सकता है कि नहीं आ सकता है? आ सकता है। तो मुझे एक बात बोला, अगर पहले से अगर एग्रीमेंट में लिखा ही नहीं रहेगा तो whether A will get interest on capital, no, उसको नहीं मिलेगा वहां पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। इसलिए हम लोगों को सारी चीजें पढ़ना जरूरी है। समझ में आ रहा है पक्का? दूसरा, अभी क्या होता है पता है क्या बच्चों, बहुत बार क्या होता है ना कि जो पार्टनर होता है ना वो उसके बिजनेस में से आइदर गुड्स ले सकता है खुद के यूज के लिए या आइदर कैश ले सकता है खुद के यूज के लिए, बराबर। तो इतना याद रखना कि पार्टनर उसके बिजनेस में से अगर कोई कैश ले रहा है या कोई गुड्स ले रहा है खुद के यूज के लिए, जिसको हम वहां पे टेक्निकली अकाउंट्स के लैंग्वेज में वहां पे हम उसको बोलते हैं ड्रॉइंग्स। क्या बोलते हैं बच्चों? ड्रॉइंग्स बोलते हैं, बराबर। तो अभी क्या होता है कि अगर मान लो मैं पार्टनर हूं, मैंने मेरे बिजनेस में से मान लो आप पचास हजार रुपया विड्रॉ किया, ओके। तो अगर मैं बिजनेस में से पचास हजार रुपया विड्रॉ कर रहा हूं, मतलब क्या मैं ऐसे बोलूं क्या कि वहां पे मैं बिजनेस का पैसा ले, देखो कैपिटल में नहीं लगाया वो बात अलग है, बट मैंने तो अभी जो पैसा बिजनेस को यूज करने के लिए दिया था उसमें से कुछ पैसा मैं निकाल रहा हूं। तो ये केस में वहां पे क्या होगा कि मैंने जो भी पैसा, मतलब पार्टनर ने जो भी पैसा बिजनेस में से निकाला है, वो पैसे के ऊपर कभी-कभी पार्टनर को बिजनेस को इंटरेस्ट देना पड़ता है। उसको हम लोग वहां पे बोलते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। क्या बोलते हैं बच्चों? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बोलते हैं। समझ में आ रहा है पक्का? तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कौन किसको देगा मुझे बताओ? ड्राइंग कौन कर रहा है? पार्टनर कर रहा है। किसके पास से कर रहा है? बिजनेस के पास से कर रहा है। मतलब ड्राइंग्स के ऊपर जो भी इंटरेस्ट देगा वो किस, कौन देगा? पार्टनर देगा। किसको देगा? बिजनेस को देगा। इधर तक सब बातें समझ में आई आप लोगों को पक्का?
अभी क्या होता है मालूम है क्या कि पार्टनर ड्राइंग्स के ऊपर इंटरेस्ट बिजनेस को तब तक नहीं देगा जब तक पार्टनरशिप डीड में लिखा हुआ नहीं है। अरे अगर पार्टनरशिप डीड में कुछ बोला ही नहीं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के बारे में तो पार्टनर की वहां पे कोई लाइबिलिटी नहीं रहेगी। आप समझ रहे हो कि मेरी बात में क्या बोल रहा हूं, राइट? तो ऐसी बहुत सारी चीजें वो हम लोग वहां पे पार्टनरशिप डीड के अंदर लिखे। हम क्या पढ़ रहे हैं वैसे बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं what are the contents which are involve in the partnership deed. Okay, मतलब पार्टनरशिप डीड बनाते समय वहां पे हम लोगों को कौन सी कौन सी चीजें वहां पे लिखनी पड़ेगी वो हम वहां पे देख रहे हैं, राइट। उसके आगे अभी देखो यार, बहुत बार क्या होता है मालूम है क्या, मान लो मेरा वहां पे पार्टनरशिप का बिजनेस है, ओके, मतलब पार्टनरशिप बना के हम वहां पे बिजनेस कर रहे हैं। मैंने वहां पे मेरे बिजनेस में ऑलरेडी पांच लाख रुपया लगाया, नकुल ने मान लो हमारे बिजनेस में ऑलरेडी तीन लाख रुपया लगाया हुआ है, मतलब हमारे बिजनेस में अभी आठ लाख रुपया ऑलरेडी है। अभी क्या हुआ, फ्यूचर में ना हम लोगों को बिजनेस का थोड़ा सा एक्सपांशन करना है, बिजनेस का थोड़ा सा क्या करना है, एक्सपांशन करना है। अभी ना अगर बिजनेस को एक्सपांशन करना है तो बिजनेस को पैसा लगेगा, सही क्या गलत है, बात तो सही कर रहे हो सर। तो जब भी वहां पे बिजनेस को पैसा लगेगा ना तो वो केस में एक तो क्या होगा, पार्टनर और इन्वेस्ट करेगा कैपिटल, जिसको हम एडिशनल कैपिटल बोलेंगे। नहीं तो फिर वहां पे ऐसा भी हो सकता है कि बिजनेस वहां पे लोन लेगा किसी बैंक के पास से या किसी दूसरे लोगों के पास से। तो बहुत बार क्या होता है ना, पार्टनर एडिशनल कैपिटल लगाने से अच्छा सोचता है कि एक काम करता हूं, मेरे पास एक्स्ट्रा पैसा पड़ा हुआ है तो बिजनेस फालतू बैंक के पास से लोन लेने की इसमें बहुत ज्यादा झंझट हो जाएगा, बहुत सारी प्रोसीजर रहती है अगर बैंक के पास से अगर हम लोगों को लोन लेना है। तो बिजनेस ये सोचेगा यार क्यों ना फिर बैंक से लोन लेने से अच्छा मैं पार्टनर के पास से लोन ले लेता हूं। समझ रहे हो क्या मेरी बात? तो सीधी बात हो जाएगी, घर के आदमी के पास पैसा आ जाएगा, ज्यादा प्रोसीजर का टेंशन नहीं रहेगा। अभी मुझे एक बात बताओ, अगर बिजनेस ने बाहर के लोगों के पास से अगर लोन लिया होता तो क्या बिजनेस को वो लोगों को इंटरेस्ट देना पड़ता कि नहीं देना पड़ता? सीधी बात है, एकदम एकदम सीधे सीधे सोपे लैंग्वेज में, इजी लैंग्वेज में आप लोगों को आप समझाने की कोशिश कर रहा हूं, राइट। मुझे एक बात बोलो दोस्तों, अगर मान लो मैंने वहां पे बैंक के पास से दस लाख रुपया कर्जा लिया, लोन लिया, तो क्या मुझे बैंक को वहां पे हर महीने को वो लोन के ऊपर ब्याज देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा। तो फिर अगर बाहर से लोन लेने के बाद अगर हम लोगों को उनको इंटरेस्ट देना पड़ता है तो पार्टनर से भी लोन लेने के बाद बिजनेस को उनको इंटरेस्ट देना चाहिए टेक्निकली, यस और नो मुझे बताओ। अरे सीधी बात है ना यार, मैं वहां पे बिजनेस को वहां पे कब पैसा दूंगा? जब मुझे इंटरेस्ट मिलेगा। अदरवाइज मैं पागल हूं क्या, मैं क्या सोचूंगा मरने देना, बिजनेस मुझे कुछ इंटरेस्ट नहीं देने वाला है, उससे अच्छा वो पैसा मैं कहीं पे इन्वेस्ट करता। अरे समझ रहे हो क्या मेरी बात, राइट? तो इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा किसको, बिजनेस को। ध्यान में आ रहा है ना, बिजनेस इंटरेस्ट किसको देगा, पार्टनर को देगा। ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं आप लोगों को? अभी बात ये आती है सर, बिजनेस ने पार्टनर के पास से जो भी लोन लिया तो उसके ऊपर इंटरेस्ट कितना देने का, ये बात आती है। अभी इसका आंसर एकदम सिंपल है, आप लोगों ने पार्टनरशिप डीड बनाते टाइम अगर वहां पे मान लो लिख के रखा हुआ है कि बिजनेस को पार्टनर के पास से अगर कोई लोन लिया तो उसके ऊपर आपको आठ टक्का एक साल का पर एनम बोलते हैं हम उसको वहां पे, उतना इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा। तो फिर वहां पे हम लोगों ने एग्रीमेंट में क्या लिखा है कि एट परसेंट रहेगा, तो एट परसेंट वहां पे इंटरेस्ट ऑन लोन आ जाएगा। समझा मैं क्या बोल रहा हूं? बट कभी कभी ऐसा हो सकता है कि मान लो वहां पे हम लोगों ने एग्रीमेंट के अंदर ये लोन के ऊपर का इंटरेस्ट कितना परसेंट देने का लिखा नहीं है, ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है मुझे बताओ। ये आपको समझ में आ रहा है ना, ज्यादा हेवी नहीं हो रहा है ना, जा रहा है ना दिमाग में, मतलब बहुत ईजी है, कुछ भी टफ नहीं है इसमें।
आ रहा है सर समझ में।
पक्का समझ में आ रहा है इन सारी चीजें, कोई दिक्कत नहीं ना?
Yes sir.
Very good.
Yes sir.
तो अभी ध्यान दो, सुनो मेरी बात, मुझे एक बात बोलो, ऐसा हो सकता है कि नहीं कि हमने एग्रीमेंट बनाया, मान लो इधर तू, मैं सारंग सर, बराबर, ये कौन है मान लो नकुल है, ये कौन है मान लो नकुल है, ठीक है, मैंने इसके पास से लिया पैसा, दे दे पैसा, नहीं तेरे पास से नहीं, तू नकुल है ना, तेरे पास से नहीं, ठीक है। मैंने मान लो वहां पे का क्या किया दोस्तों, मेरे बिजनेस में दस लाख रुपया लगाया, बराबर, अभी इंटरेस्ट तो हमने डिसाइड नहीं किया, तो फिर वो केस में हम लोगों को आगे जाके पढ़ना है प्रोविजंस वाला, provision of Indian partnership act करके कॉन्सेप्ट है, उसके अंदर ये दिया हुआ है कि अगर इंटरेस्ट ऑन लोन के बारे में अगर कुछ भी मेंशन नहीं रहेगा ना, तो वो केस में बिजनेस को पार्टनर को सिक्स परसेंट देना पड़ेगा। कितना देना पड़ेगा? कम से कम छह टक्का। आपको समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूं? तो ये हम लोगों को आप लिखना पड़ेगा, ठीक है।
Yes.
और एक बात समझो, अभी देखो यार दोस्तों क्या होता है ना कि बहुत बार है ना पार्टनर क्या करता है, बिजनेस के लिए बहुत सारे काम करता है, बराबर। तो पार्टनर ने बिजनेस के लिए जो भी काम किया है तो प्रॉफिट तो पार्टनर को मिलेगा at the end of the year. Profit कब मिलेगा पार्टनर को? जो भी प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो कब होगा? जब हम नेट प्रॉफिट निकालेंगे। नेट प्रॉफिट कब निकालेंगे? At the end of the accounting year. लेकिन उसके बीच में पैसा नहीं लगता क्या खाने पीने को? लगता है क्या नहीं लगता यार? तो फिर कभी-कभी ऐसा होता है ना कि पार्टनर वहां पे क्या करता है, बिजनेस में से सैलरी लेता है या बिजनेस में से कुछ कमीशन लेता है। तो पार्टनर ये सैलरी और कमीशन लेने के लिए तभी एलिजिबल होगा जब बिजनेस के, मतलब जब पार्टनरशिप डीड में लिखा है बाबा ये एक्स वाई जेड नाम का पार्टनर है ना, इसको हम दस हजार सैलरी देंगे महीने का। जब तक ये चीजें, मतलब आप लोग इतना समझ लो दोस्तों कि अगर पार्टनरशिप डीड में अगर सैलरी और कमीशन के बारे में अगर कुछ भी लिखा हुआ नहीं रहेगा ना, तो partner is not eligible to receive salary और कमीशन फ्रॉम द बिजनेस। समझा मैं क्या बोल रहा हूं आप लोगों को? अरे यस और नो,
Yes sir.
ध्यान में आ रहा है ना तुम लोगों को पक्का?
Yes sir.
Yes sir.
ऊपर से नहीं जा रहा है ना बाबा दिमाग के?
फिर ठीक है। नेक्स्ट, अभी देखो सेटलमेंट ऑफ अकाउंट, जब भी धंधा बंद करेंगे तो वो टाइम पे पार्टनर को किस तरीके से पैसा मिलेगा वो सारी चीजें लिखी रहेगी उसमें, ओके। फिर अगर मान लो कि कोई डिस्प्यूट हो गया तो डिस्प्यूट म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से करने का, क्या कोर्ट में जाने का, वो सारी चीजें। तो इतना आप समझ लो दोस्तों कि ये सारी चीजें हमारे पार्टनरशिप डीड के अंदर लिखी हुई रहती है। बोलो समझा क्या नहीं समझा? पक्का क्लियर है? डिस्प्यूट मतलब लफड़ा, झगड़े, समझ रहे हो ना? पार्टनर्स के बीच में अगर कोई कल जाके झगड़े हो गए मान लो उठ के, तो वो केस में फिर कैसे करने का उसका सेटलमेंट वगैरह, राइट। नेक्स्ट, इतना झेपा ना पक्का आप लोगों को? इजी लग रहा है कि टफ लग रहा है?
Sir provision related to retirement and death वो नहीं समझा।
अरे जैसे Admission का मैंने आपको बोला क्या नहीं, Admission में मैंने आप लोगों को क्या बोला, जब तक सब राजी नहीं होंगे तब तक हो सकता है क्या? मान ले तुझे वहां पे एक्स वाई जेड चिंटू पसंद है और तुझे उसके साथ लव मैरिज करना है, बिना घर वाले एग्री होने के पहले तू कर सकती क्या, या करेगी क्या? टेक्निकली नहीं करेगी, बरोबर है ना? तो जब तक सब नहीं होंगे राजी तब तक कुछ कुटाने नहीं होंगे, मतलब रिटायरमेंट भी नहीं होगा, Admission भी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, समझा क्या? उतना सा बात है बस, खत्म। अभी देखो नेक्स्ट, अगला अपना बात है वहां पे इंपॉर्टेंस ऑफ पार्टनरशिप डीड। अभी देखो पहली बात मुझे एक बात बताओ, what do you mean by partnership deed? Written agreement between the partners, बरोबर। अच्छा ये क्यों चाहिए? तुम तो बोले ओरल एग्रीमेंट रहेगा तो भी चलेगा, तो डीड क्यों चाहिए? देखो यार, मुंह से बोली हुई बातों की ना कोर्ट में कोई वैल्यू नहीं है। अरे समझ रहे हो कि मैं क्या बोल रहा हूं? अगर मैं आप लोगों को ओरली कोई प्रॉमिस करता हूं और कल जाके मान लो वो चीजें नहीं होती है, तो आप लोग कल जाके कोर्ट में क्या करोगे बोलो मेरे अगेंस्ट? बोलोगे सर इसने ये बोला था, कोर्ट बोलेगा प्रूफ किधर है, कोर्ट क्या बोलेगा प्रूफ किधर है, समझा क्या? तो इसलिए लिखी हुई चीजें कैसा है, कल आप जाके कोर्ट में बता सकते, देखो सर हमने डिसाइड किया था सर, ध्यान में आ रहा है क्या? इसलिए पार्टनरशिप डीड रहेगा तो ज्यादा अच्छी बात है। ध्यान में आ रहा है मैं आप लोगों को क्या बोल रहा हूं? वेरी गुड। नेक्स्ट, अभी देखो यहाँ पे provisions of the Indian Partnership Act 1932। पहली बात प्रोविजंस का मतलब होता है रूल्स। प्रोविजंस मतलब क्या? अभी आप क्या समझ लो, रूल्स है बाबा। मतलब इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के अंदर उन्होंने कुछ रूल्स हम लोगों को बोले, वो क्या है समझो। पहला रूल क्या है? Distribution of profit. अभी आप लोग है ना, मैं थोड़ा सा एक थोड़ा डिटेल में जा रहा हूं, थोड़ा समझने की कोशिश करना, थोड़ा दिमाग पे जोर डालना, मैं क्या बोल रहा हूं ध्यान देना। 500% आप लोगों का फोकस होना चाहिए, हाइपर, हाइपर फोकस बोलते हैं जिसको, वैसा होना चाहिए, ठीक है। ध्यान दो, ध्यान दोगे तो समझेगा, नहीं तो ऊपर से बाउंसर निकल जाएगा कंसेप्ट, ठीक है। देखो यार, पहली बात provisions of Indian Partnership Act सर ये लागू कब होगा? मतलब हम लोगों को इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के अंदर जो भी चीजें बोली हुई है वो हम लोगों को कब देखना है? ओके, तो पहली बात इंडियन पार्टनरशिप के अंदर के प्रोविजंस हम लोगों को तब देखना है जब पार्टनरशिप डीड नहीं होगा। अरे सीधी बात है दोस्तों, अगर तुम लोग पहले से ही बोल रहे हो कि मैं साठ टक्का लूंगा तुम चालीस टक्का लोगे, प्रॉफिट पहले से डिसाइडेड है, तो प्रोविजन के पास जाने कोई जरूरत है क्या मुझे बताओ? अरे कोर्ट में कब जाएंगे? जब घर पे झगड़े सॉल्व नहीं होते तब दूसरे के पास जाएंगे ना। अगर घर में मेरे झगड़े सॉल्व हो रहे तो मैं दूसरे के पास जाऊंगा क्या? उसी तरीके से अगर एग्रीमेंट में हमने कोई चीजें डिसाइडेड है तो एग्रीमेंट के हिसाब से करो बोलता। लॉ क्या बोलता, तुमने जो डिसाइड किया है ना, अगर तुमको पटता है ना तो वैसा करो, हेलो, लेकिन तुमने पहले से कोई डिसाइड ही नहीं किया है तो फिर मेरा सुनना पड़ेगा। ध्यान में आ रहा है क्या? तो अगर तुमने डीड ही नहीं बनाया बच्चों, तो फिर वो केस में आप लोगों को ऑटोमेटिकली क्या करना पड़ेगा मुझे बताओ? प्रोविजंस को फॉलो करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है? अच्छा, दूसरा ऐसा भी हो सकता है, हम लोगों ने डिसाइड तो बहुत कुछ किया था सर, मतलब यहाँ पे पार्टनरशिप डीड नहीं था, वो केस में हम लॉ का सुनेंगे वो वहां तक ठीक है सर, लेकिन हम लोगों ने वहां पे पार्टनरशिप का जो डीड है ना वो बनाया है, प्लीज ध्यान दो, वो बनाया है हम लोगों ने, लेकिन ना सर गड़बड़ में वहां पे कोई चीजें, कोई पॉइंट्स हम लोगों ने ये डीड के अंदर कवर नहीं किए। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोगों ने वहां पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो सिक्सटी फोर्टी रहेगा, पार्टनर को सैलरी और कमीशन, सैलरी दस हजार देंगे, कमीशन दो टक्का देंगे सेल का, ओके, ये सारी चीजें हमने लिखी है सर, लेकिन गलती से हमने वहां पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने का क्या नहीं देने का वो हम लोगों ने लिखना भूल गए। डीड है लेकिन उसके अंदर वो पॉइंट नहीं है, तो पॉइंट नहीं मतलब डीड ही नहीं है। अरे समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? अगर किसी बात के ऊपर शादी के पहले आप लोगों का अगर चर्चा रह गई करने की, तो फिर जो अपने घर के लॉज है उसको हम लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। तो वैसे ही बात है ना यार, डीड है, एग्रीमेंट किया है, लेकिन वो पॉइंट लिखना भूल गए यार, तो पॉइंट नहीं लिखा ना तुमने, तो फिर वापस प्रोविजन के पास चले जाओ। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? मतलब in short, provisions of Indian Partnership Act 1932 will become applicable when there is no partnership deed or there is partnership deed but no that specific clause is not mentioned in that partnership deed. अभी समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? इतना समझ में आया क्या मुझे बताओ? ये समझा तो सब लोग वहां पे हाँ करो, चलो थम्स अप दो या यस बोलो, जल्दी से कुछ ना कुछ रिएक्ट करो मुझे।
Yes sir.
Yes sir.
झेप रहा
Yes sir.
Yes sir.
है ना पक्का, डोक्से के ऊपर से नहीं जा रहा है ना आप लोगों को? अरे ध्यान में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं? बहुत आसान है, राइट? ओके, अभी सुनो मेरी बात। अभी यहाँ पे एग्जैक्टली सर ये प्रोविजंस क्या बोलता है, तो देखो, पहला डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट।
अगर कुछ नहीं बोला तो कैसे करने का प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट? इक्वल करने का। तो ये याद रहेगा आप लोगों को, इक्वल करने का। पार्टनरशिप डीड अगर सायलेंट है, सायलेंट म्हणजे काय, आम्ही डीड बनवली पण त्याच्यामध्ये प्रोव्हिजन प्रॉफिट शेअरिंग रेशो काय असायला हवा ते आम्ही लिहिलंच नाही त्याच्यामध्ये, समजलं का? म्हणजे पार्टनरशिप डीड कशी आहे, सायलेंट आहे, गप्प बसलेली आहे. मग काय करायचं, प्रोव्हिजन कडे जायचं. तो काय म्हणतो, प्रोव्हिजन इक्वली करा. आई होप आपको समझ में आया होगा, यस और no. Second, interest on drawing, अगर कुछ भी नहीं रहेगा तो interest on drawing is not allowed, देना ही नहीं है बिजनेस को, समझा क्या? अच्छा, कभी कभी क्या होता है पता है क्या बच्चों, पार्टनर ने बिजनेस में से पैसे को निकाला है। जैसे होता है ना यार, मान लो अभी अप्रैल से लेके मार्च तक अपना फाइनेंशियल ईयर होता है, बराबर ना? फाइनेंशियल ईयर कब चालू होता है? हम जो अकाउंटिंग करते हैं तो अकाउंटिंग हम फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से करते हैं या कैलेंडर ईयर के हिसाब से करते हैं, मुझे बताओ। अरे हम जो भी अकाउंटिंग करते हैं वो हम वहां पे फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से करते हैं, यस और नो?
Financial year. Financial.
तो हम जो भी अकाउंटिंग वहां पे फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से कर रहे हैं बच्चों, तो वो केस में जरूरी नहीं ना मैं हर महीने को पैसा निकालूंगा या पहले साल के पहले निकाल लिया महीने, ऐसा थोड़ी ना होगा यार। जब मुझे जरूरत रहेगी तब मैं निकालूंगा। तो बहुत बार क्या होता है ना, पार्टनर ने वहां पे जो भी ड्रॉइंग्स किया हुआ है उसका डेट हम लोगों को नहीं दिया रहता क्वेश्चन में, तो वो केस में वहां पे हम लोग क्या करेंगे, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल दोस्तों, मैंने एक सितंबर को वहां पे पैसा निकाला बिजनेस में से, अभी कभी कभी रिकॉर्ड नहीं रहता, तो ये प्रोविजन क्या बोलता कि बाबा अगर तुम्हारे पास डेट नहीं पता ना ड्राइंग्स का, तो सीधा क्या करो, जितना भी तुमने पार्टनर ने ड्राइंग लिया है इनटू रेट ऑफ ड्राइंग करो। रेट ऑफ ड्राइंग मतलब जैसे हमने डिसाइड किया कि बाबा ड्राइंग के ऊपर है ना पार्टनर बिजनेस को दस टक्का इंटरेस्ट देगा। अगर पार्टनर ने बिजनेस में से कोई पैसे को अगर निकाला तो वो पैसे के ऊपर पार्टनर बिजनेस को कितना देगा, दस टक्का देगा। लेकिन दस टक्का पूरे साल का हुआ, तो यहाँ पे वो बोल रहा है छह महीने के हिसाब से आप पैसा लो। मतलब अगर मैंने पार्टनरशिप में से अगर पचास हजार का ड्राइंग किया होगा तो इसके ऊपर रेट ऑफ ड्राइंग कितना है, टेन परसेंट, लेकिन यहाँ पे मुझे इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व करना है। ये किधर बोला है, प्रोविजन में बोला है। If the date of drawing is not given, interest on drawing will be calculated for six months only. बात खत्म। अरे रूल समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? तो बहुत बार कैसा होगा मालूम है क्या बच्चों, हम लोगों को पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट्स के अंदर ड्राइंग्स दिया रहेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी दिया होगा, लेकिन बच्चे क्या करेंगे, amount of drawing into percentage of drawing करेंगे एंड वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का अमाउंट वहां पे कैलकुलेट करेंगे और उनका आंसर गलत हो जाएगा।
Yes sir.
क्यों? क्योंकि वो प्रोविजन भूल ही गए, ये वाली छह महीने का करने का रहता। ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? देखो हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे ना तब आप लोगों को और क्लियरिटी आएगा। आप भी टेंशन मत लो आप लोग। अब भी आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ सुनना है जो मैं बोल रहा हूं। आप लोगों को जब मैं सिखाऊंगा ना वो टाइम जब क्वेश्चंस करेंगे ना और क्लियरिटी आ जाएगा, उसका कोई टेंशन मत लो।
देखो आप लोगों को सारी चीजें समझ में आएगी, ये मेरी जिम्मेदारी है। सिर्फ लगेज समझ में आएगा कि नहीं वो आपको मैं नहीं बोल सकता, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। अरे बचपन में जब पैंडल मारते साइकिल सीखते टाइम तो पहले दिन ही साइकिल भगाते क्या? क्या सब थोड़ा टाइम लगता। तो वैसे आज अपना दूसरा ही दिन है, मेरी बात समझो। अगर दूसरे दिन आपको सेवेंटी परसेंट भी समझ में आता होगा ना तो बहुत बड़ी बात है ये। काही नाही बोललो मी, जाऊ द्या, ठीक आहे। सहा महिन्याचं एवढं लक्षात राहील का तुम्हाला? पक्का? ओके नेक्स्ट, अभी ध्यान दो आगे क्या दिया है। इंटरेस्ट ऑन लोन कुछ भी नहीं रहेगा तो कितना देने का मैंने आप लोगों को बोला? छह टक्का, याद रहेगा पक्का। इसको मार्क करो, अंडरलाइन करो, आप हाईलाइट करो। ऐसा देखो हाईलाइटर आता है ना मार्केट में, उससे ऐसा करने का मतलब आप लोगों के एमसीक्यू में कोई गड़बड़ नहीं होगा, ठीक है। और एक बात याद रखना दोस्तों, जब भी आप मेरे पास से पढ़ोगे ना तो आप लोग एमसीक्यू के लिए अलग टाइम नहीं दोगे, क्योंकि मैं आप लोगों को कोई भी चैप्टर पढ़ाने के चार दिन पहले थ्योरी का ही ज्ञान दूंगा। वो सब्जेक्ट का मतलब वो टॉपिक का आपको मैं पूरा थ्योरी सिखाऊंगा और वो थ्योरी में ही सारे एमसीक्यू हो जाते हैं, तो अलग से एमसीक्यू पढ़ने की पागलपंती नहीं करनी हम लोगों को, राइट? ध्यान में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ओके नेक्स्ट, सैलरी और कमीशन टू पार्टनर, नहीं उसके पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अगर पार्टनरशिप डीड में कुछ नहीं तो no interest on capital is allowed, interest on capital नहीं मिलेगा आपको, ध्यान में आ रहा है? आगे सैलरी और कमीशन कुछ भी नहीं बोला है तो सैलरी और कमीशन भी नहीं मिलेगा। एडमिशन ऑफ पार्टनर अगर कुछ भी नहीं बोला है तो जब तक सब लोग नहीं होंगे राजी तब तक आप एडमिशन नहीं कर सकते। ये बाबा ध्यान में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ? अगर मान ले स्नेहल दी, ऋतुजा दीदी, तेरे पापा ने तुझे पहले ही बोल के रखा है तुझे जिससे शादी करनी तू कर सकती है, हमको नहीं बोला तो भी चलेगा।
Yes sir.
ध्यान में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ? तो वो केस में तुझे सारे घर वालों की परमिशन की कोई जरूरत है क्या?
नहीं।
नहीं है, चुप रह, नहीं है, समझ में आ रहा है ना? लेकिन तुझे पापा ने बोला है बाबा, अगर हम सब लोग हाँ बोले तो देखेंगे अपन, तो वो केस में भी सारे पार्टनर जब तक एग्री नहीं होंगे तब तक एडमिशन ऑफ पार्टनर हो सकता है क्या, मुझे बताओ?
हाँ हाँ। नहीं।
ये रूल है, खत्म। जयपे क्या तुमको? तो कितने प्रोविजन है मुझे बताओ? छह प्रोविजन है, खत्म, सिंपल एकदम। इजी लग रहा है क्या टफ लग रहा है बच्चों? क्या बोल रहा हूं मैं आप लोगों को? पक्का इजी एकदम, वेरी गुड। चलो अभी नेक्स्ट देखो मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना अच्छे से। ओके अभी देखो नेक्स्ट, अभी देखो यार अगला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है methods of maintaining partners capital account. ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी पहली बात तो पार्टनर का कैपिटल अकाउंट हम लोगों को मेंटेन करना है, मतलब हम लोगों को पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ेगा। देखो यार, आप बच्चे जब थे ना, बच्चे मतलब कभी इलेवेंथ क्लास में, तब हम लोग वहां पे फाइनल अकाउंट्स नाम का एक टॉपिक पढ़ते थे जो आपको बहुत टफ लगता रहेगा शायद, बोल रहा हूं मैं ब्रैकेट में शायद है, ठीक है।
तो वहां पे आप लोग ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे, पी एंड एल अकाउंट बनाते थे, profit and loss account and balance sheet बनाते थे। सही क्या गलत है? बात तो एकदम सही कर रहे सर आज आप, है ना। तो क्या होता ना, पार्टनरशिप फाइनल Accounts के अंदर हम लोगों को trading, profit and loss and balance sheet के साथ साथ कभी कभी पार्टनर के कैपिटल के अकाउंट को भी मेंटेन करने को बोल सकते हैं, समझा? मतलब जब भी हम वहां पे पार्टनरशिप फाइनल Accounts करेंगे वो टाइम पे हमको trading, profit and loss, balance sheet तो करना ही पड़ेगा और उसके साथ साथ हम लोगों को पार्टनर कैपिटल भी मेंटेन करना पड़ेगा। ध्यान में आया क्या? तो पार्टनर कैपिटल अकाउंट कब बोले बनाएंगे हम लोग? जब उन्होंने पूछा रहेगा तब बनेंगे, नहीं पूछा रहेगा नहीं बनेंगे, हमारे पास इतना टाइम नहीं है। देखो ये मैंडेटरी नहीं होता है बनाना, लेकिन क्वेश्चन में दिया रहेगा तो बनाना पड़ेगा कि नहीं। अभी तुम नॉर्मली क्या करते मुझे बताओ, सुनो मेरी बात। ये मान लो तुम्हारा बैलेंस शीट है, ऐसा क्या करता है सर, ये बैलेंस शीट है तुम्हारा, बराबर। ये बैलेंस शीट का तुम्हारा कौन सा साइड है मुझे बताओ? लाइबिलिटी साइड है, बराबर। यहाँ पे तुम क्या करते हो, कैपिटल लिखते हो। ओए ग्यारहवीं में ऐसे करते थे ना आप लोग। अभी कैपिटल के पहले अपन बड़े हो गए तो क्या लिखेंगे, सिर्फ पार्टनर्स कैपिटल। झेप रहा है क्या तुमको? कुछ भी अवघड़ नहीं है। अभी इलेवेंथ में एक ही बंदे का था, यहाँ पे दो या दो से ज्यादा बंदे रहेंगे, बंदे या बंदिया, बंदे भी रह सकते हैं, बंदिया भी रह सकती है, ठीक है। <laughs> ध्यान में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ यार? तो मान लो यहाँ पे एक्स वाला एक पार्टनर है, दूसरा वाई वाला पार्टनर है, बराबर। तो जो यहाँ पे क्या, पहले क्या दिया रहेगा आपको, ओपनिंग कैपिटल दिया रहेगा। ओपनिंग कैपिटल मतलब क्या कि वो जो अकाउंटिंग ईयर चालू हो रहा है, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अब भी अपन कौन से अकाउंटिंग ईयर में बोल सकते क्या मुझे? अभी डेट क्या है आज, बारह अप्रैल है ना, दो हजार चौबीस। मतलब अकाउंटिंग ईयर क्या होगा अपना, एक अप्रैल चौबीस से लेके इकतीस मार्च पच्चीस, ये अपना अकाउंटिंग ईयर होगा। और सही है क्या गलत है मेरी बात बच्चों? अरे झेपरा है ना, यस और नो?
हम्म।
हाँ।
Yes yes.
तो जो कैपिटल मेरा अकाउंटिंग ईयर के शुरू होते टाइम मेरे पास है ना, that capital is called as opening capital. बात खत्म। समझा क्या तुम लोगों को? यानी जो capital at the end of the accounting year मेरे पास है ना, that is called as closing capital. बात खत्म। बोलो समझा क्या नहीं समझा? अरे capital available with us at the beginning of the year is called as opening capital, end of the year is called as closing capital. झेपे क्या नहीं तुम लोगों को? अभी कैसे करना है देखो, हम लोगों को ओपनिंग कैपिटल मान लो दिया हुआ है, ठीक है। अभी इलेवेंथ में मैं नेट प्रॉफिट जब भी होता था मुझे फाइनल Accounts में, तो मैं नेट प्रॉफिट को क्या करता था रे कैपिटल के अंदर, बोल सकते हैं कोई मुझे प्लीज बताओ?
Add.
Very good बेटा, मैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट को ऐड करता था, एकदम बराबर बोल रहे हो आप लोग। और अगर मान लो नेट लॉस होता था तो क्या करते थे?
माइनस करते थे। नेट लॉस होता था तो लेस करते थे। अच्छा, ड्राइंग्स हुआ तो क्या करते थे हम लोग?
Less.
माइनस करते थे। अच्छा, अगर एडिशनल कैपिटल हुआ, सिंगल एंट्री पड़ा हुआ है आप लोगों ने, तभी क्लोजिंग टू ओपनिंग जाते थे इसलिए उल्टे इफेक्ट होते थे, लेकिन नॉर्मल बात कर रहा हूं मैं। अरे राजा, ईयर चालू व्हायच्या पहिले तुम्ही दोन लाख रुपये लावले होते बिझनेसमध्ये, ईयर चालू झाल्यानंतर तुम्ही अजून पन्नास हजार टाकले बिझनेसमध्ये, म्हणजे तुमचं कॅपिटल वाढणार का कमी होणार? वाढणार, आपका कैपिटल बढ़ेगा।
ऐड होगा।
तो एडिशनल कैपिटल आप लोग क्या करोगे? ऐड करोगे। तो आप लोगों का इलेवन स्टैंडर्ड तक हो के तीन ही आइटम आते थे, नेट प्रॉफिट, ड्रॉइंग्स और एडिशनल कैपिटल। तो वो टाइम पे आप बैलेंस शीट में प्लस माइनस प्लस माइनस करके फाइनल यहाँ पे आप लोगों का फिगर आता था, that will be your closing capital. Yes और नो? अरे समझ रहे हो क्या मेरी बात आप लोग? बट पार्टनरशिप के अंदर हम लोगों को इतना ही नहीं ना, पार्टनर को सैलरी भी मिलेगा, पार्टनर को आप इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का भी कंसेप्ट आएगा, कमीशन भी आएगा। अरे आएगा कि नहीं आएगा? तो एक्स का मान लो यहाँ पे मैं सैलरी ऐड करता हूँ, एक्स का मान लो यहाँ पे मैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऐड करता हूँ, एक्स का मान लो मैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग माइनस करता हूँ, ऐसा एक्स का हुआ और इसके नीचे वाई का हुआ, तो ये अच्छा दिख रहा है क्या मुझे बताओ? बैलेंस शीट में इतने सारे गान करना, अरे अच्छा दिख रहा है कि ये? तो ये यहाँ पे करने से अच्छा हम क्या करेंगे ना, उसको बोलेंगे भाई एक काम कर, तू कोपरे में आ, हम तेरा एक अलग से अकाउंट बनाते और उसके अंदर तेरा जो भी एडजस्टमेंट है ना कर लेते, और फिर हम लोग तेरा क्लोजिंग कैपिटल का फिगर फाइंड आउट करते और ये फिगर को हम इधर लिखते। कुछ नहीं कर रहे हम लोग यार, it is just the part of presentation, बाकी कुछ नहीं है। ओए समझ रहे हो मेरी बात? अच्छा मुझे एक बेसिक क्वेश्चन है, पूछो आप लोगों को। देखो यार, आप लोगों को है ना ऐसा जड़ जड़ नहीं लगेगा, सारी चीजें बहुत आप कनेक्ट कर पाओगे शायद। मुझे मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आप लोगों को जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं शायद आप समझ सकते होंगे। ध्यान में आ रहा है? इससे इजी नहीं हो सकता बच्चों, इससे आसान लैंग्वेज मेरे पास नहीं है। और आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है। जड़ नहीं लग रहा है ना, बहुत जा रहा है ना दिमाग में पक्का सब लोगों को, हंड्रेड परसेंट क्लियर है ना?
Yes sir.
देखो आप बच्चों, मु-, मुझे जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं ना, हर एक स्टूडेंट को सारी चीजें पूरा समझना चाहिए मुझे, वो भी सारे बच्चों को ध्यान में आ रहा है।
Yes sir.
वो आपको टेंथ स्टैंडर्ड में इलेवन में कितने मार्क आए मुझे उससे लेना देना नहीं, आपको ट्वेल्थ में आउट ऑफ आएंगे मेरी जिम्मेदारी है। उसके लिए हम लोगों को समझ के पढ़ना पड़ेगा। फिर अगर मुझे फाइनल अकाउंट्स को समझो बा-, बीस दिन लगते हैं पार्टनरशिप कंप्लीट करने में, अगर उसके जगह पे तीस लगे तो भी चलेगा, मुझे उसका टेंशन नहीं है। हेलो, अरे अक्टूबर मैंने आप लोगों को ड्यू डेट बोला है, मान लो और दस दिन ज्यादा लग गए, तुम क्या मेरा मर्डर करने वाले क्या लगे?
समझ रहा था, हमको टाइम का कोई इशू नहीं है, आप समझ लो मेरी बात। बट जो पढ़ रहे हैं ना वो इतना परफेक्ट चाहिए ना साला, वापस टेंशन नहीं आना चाहिए Accounts का। मैं इतना धीरे धीरे क्यों जा रहा हूं कि मुझे ये चाहिए कि आपके माइंड में Accounts का डर ही ना हो साला। प्रॉब्लम क्या है मालूम है क्या? ऐसा नहीं आप, आप ढ हो, आप मंद हो, ऐसा कुछ नहीं, आप बहुत होशियार हो। प्रॉब्लम है ना आपको कोई समझा के बताने वाला नहीं है। अगर आपको चीजें समझ में आने लगी ना बच्चों, तो आप लोगों को ऑटोमेटिक मन करेगा पढ़ने का। ध्यान में आ रहा है कि? और मेरा काम आपको सब्जेक्ट को समझा के देना है, इंटरेस्ट क्रिएट करके देना है, वो मैं करने की कोशिश कर रहा हूं। पढ़ाएगा तो कोई भी, यस और नो? हाँ, अरे बोलो ना रे,
Yes sir.
Yes, sir.
Yes.
Yes sir.
ठीक है ना?
Yes sir. Yes sir.
हाँ ओके। अगर आप लोगों को बहुत ही बीच बीच में ऐसा हुआ ना तो एक कॉफी मार लेना, टकिल्ला शॉट बोलते हैं हम उसको। कॉफी वॉफी पी लेने का, टेंशन नहीं लेने का, ओके? ध्यान में आ रहा है सर? कॉफी मस्त पॉपकॉर्न वगैरह, राइट? सिर्फ गिरने मत देना नोटबुक पे, नहीं तो हो जाएगा कार्यक्रम। हाँ चलो सुनो मेरी बात, ध्यान दो अभी। अभी देखो यार मैं आपको क्या बोल रहा हूँ समझो। तो इतनी सारी चीजें दोस्तों, एक पार्टनर का हो गया, फिर वापस दूसरे पार्टनर का। अगर मान लो दस पार्टनर है तो बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड कैसे दिखेगा मुझे बताओ? अच्छा दिखेगा कि ये? तो उससे अच्छा मैं क्या करता हूँ, एक अकाउंट बनाता हूँ सारे पार्टनर के कैपिटल का, उधर वर्किंग करता हूं मैं, उधर से मैं क्लोजिंग कैपिटल का फिगर वहां पे फाइंड आउट करूंगा, and that figure I will write into the balance sheet liability side. तो ये ज्यादा अच्छा होगा ना दिखने के लिए भी, समझने के लिए भी। इसलिए हम लोग कैपिटल अकाउंट अलग से बनाते बारहवीं में। समझा क्या तुमको मैं क्या बोल रहा हूँ? Very good. अभी देखो मैं आपको एक बेसिक क्वेश्चन पूछने जा रहा हूँ, फटक करके रिस्पॉन्स करने का, गलत नहीं बोलने का, दो सेकंड ज्यादा टाइम लगा तो भी चलेगा। पहले आंसर देके आप लोगों को मैं कोई ट्रॉफी नहीं देने वाला हूं, तो जो भी आप बोलोगे सोच समझ के बोलना। अनवी दीदी किसी ने कुछ पूछा लगे हाँ नहीं बोलने का, सोच के बोलती बोलना, ठीक है? हाँ हाँ चलो ध्यान से सुनो मेरी बात। तो देखो यार मुझे एक बात बताओ, जो भी कैपिटल होता है पार्टनर का, ओके, ये पार्टनर के कैपिटल को बैलेंस कौन सा होता है रे बच्चों? बैलेंस कौन सा होता है यार? बैलेंस समझ में आता है ना आप लोगों को? जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों ने मॉडर्न अप्रोच पढ़ा था, याद आ रहा है कुछ? मॉडर्न अप्रोच में आप लोगों ने देखा था any item can be classified as per modern approach into five categories. Either it can be asset, it can be liability, it can be capital, it can be expense or loss, it can be gain or income. तो कैपिटल को स्टार्टिंग में जो बैलेंस होता है वो क्रेडिट बैलेंस होता है ना। कभी देखा आप लोगों ने कैपिटल को डेबिट बैलेंस? कैपिटल कभी डेबिट नहीं होता है, हमेशा क्रेडिट बैलेंस रहेगा। समझ रहे हो ना आप लोग यार? तो क्रेडिट बैलेंस मतलब जैसे मान लो यहाँ पे मैं लिखता हूँ चिंटूज कैपिटल अकाउंट, ओके, मान लो चिंटू का साल के शुरुआत में कैपिटल था पांच लाख रुपया, चलेगा? तो क्रेडिट बैलेंस से मतलब मैं यहां पे लिखूंगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन पांच लाख रुपया। कोई गड़बड़ समझ में आ रहा है ना पक्का? अरे राजा, कैपिटल को क्रेडिट बैलेंस होता क्या नहीं? हाँ सर। तो चिंटू का साल के शुरुआत में कैपिटल था पांच लाख रुपया, मतलब चिंटू के कैपिटल अकाउंट में मैं पांच लाख रुपया कुछ इस तरीके से लिखूंगा। बात तो एकदम सही कर रहे हैं सर। अभी आपको ये देखना है कि मैं इसके आगे जो भी आइटम बोलूंगा उसके वजह से पार्टनर का कैपिटल बढ़ेगा या पार्टनर का कैपिटल कम होगा। समझे आप लोगों को मैं क्या बोल रहा हूं? मुझे एक बात बताओ, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो हमारे बिजनेस में मुझे नेट प्रॉफिट हुआ, ओके प्लीज ध्यान देना, हमारे बिजनेस में मान लो मुझे नेट प्रॉफिट हुआ, तो वो नेट प्रॉफिट को मैं कैपिटल अकाउंट के अंदर क्या करता था बच्चों? ओए अरे नेट प्रॉफिट को कैपिटल अकाउंट के अंदर मैं क्या करता था?
Add.
ऐड करता था। मतलब नेट प्रॉफिट को कैपिटल अकाउंट के अंदर मैं ऐड करता था, मतलब मैं मेरे कैपिटल को बढ़ा रहा हूं। अरे यस और नो?
Yes.
Yes sir.
Yes.
मेरे बिजनेस में जब भी मैं एडिशनल कैपिटल वहां पे डाल रहा हूं तो उसकी वजह से मेरा कैपिटल बढ़ रहा है क्या कम हो रहा है बच्चों?
बढ़ रहा है।
बढ़ रहा है।
बढ़ रहा है, वेरी गुड। जब भी पार्टनर को सैलरी मिल रहा है तो हम लोग सैलरी को कैपिटल में क्या कर रहे हैं यहाँ पे?
ऐड।
ऐड कर रहे हैं। अरे ऐड किया ना, पार्टनर को सैलरी मिल रहा है। अरे बाबा जेव्हा मला पैसे मिळतील, मी पार्टनर आहे, मला जेव्हा पैसे मिळतील माझा कॅपिटल वाढणार ना? यस और नो? तो क्या मैं इससे ये कंक्लूजन लगा सकता हूं क्या कि पार्टनर को जब भी पैसा मिलेगा तो पार्टनर का कैपिटल में हम ऐड करते इन प्लस माइनस मेथड।
Yes sir, yes.
तो उसी तरीके से जब भी वहां पे पार्टनर को किसी भी चीज के वजह से पैसा मिलेगा तो मुझे पार्टनर के कैपिटल के क्रेडिट में लिखना पड़ेगा। अरे मी ऍड केलं काय किंवा क्रेडिट मध्ये लिहिलं काय? क्रेडिट मध्ये तर अमाऊंट वाढतीच आहे ना माझी। ओए बाबा, समझ में आ रहा है कि नहीं तुमको?
Yes sir.
Yes sir.
तो इतना आप लोगों को दिमाग में बैठेगा कि जो भी आइटम में प्लस माइनस मेथड में ऐड करता हूं वो आइटम को मुझे कैपिटल अकाउंट के राइट में लिखना पड़ेगा। तो क्या मैं यहाँ पे बाय एडिशनल कैपिटल अगर लिखूं, मतलब बाय बैंक आएगा एडिशनल। अभी देखो यार, whenever partner is investing any amount into the business, तो वो टाइम पे बिजनेस क्या एंट्री करेगा, जर्नल एंट्री। बिजनेस में तो पैसा आ रहा है, तो bank account debit to partner capital, इसलिए पार्टनर कैपिटल क्रेडिट में बाय बैंक आएगा। ये क्या किया मैंने, एडिशनल कैपिटल किया। आपको इतनी बात समझनी बच्चों, जब भी पार्टनर को पैसा मिलेगा ना तो कैपिटल के क्रेडिट में आएगा।
जब भी पार्टनर का पैसा जाएगा, जैसे ड्राइंग्स हो गया, पार्टनर को पैसा जाएगा, माइनस करते हैं अपन ड्राइंग्स को, माइनस वाले आइटम्स डेबिट में, प्लस वाले आइटम्स क्रेडिट में। अभी ये इतना समझ लो, इसका लॉजिक मैं आप लोगों को धीरे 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 अगले लेक्चर में बोलूंगा, सब अभी बोलूंगा ना तो कंफ्यूज हो जाओगे। इतना तो समझता यार, प्लस करेंगे तो कैपिटल बढ़ेगा, माइनस करेंगे तो कैपिटल कम होगा, तो प्लस वाले आइटम क्रेडिट में लिखता, माइनस वाले आइटम डेबिट में लिखता। अरे बोले सर नो, तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे आइटम क्रेडिट में लिखे, बहुत सारे आइटम डेबिट में लिखे और क्रेडिट वाला टोटल लिया, उसमें से डेबिट वाला माइनस किया, तो I will get closing capital of the partner, that is to balance carry down.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
ये क्लोजिंग कैपिटल हुआ मेरा। अरे हाँ क्या नहीं? एंड ये अमाउंट मैं लिखूंगा बैलेंस शीट में।
हाँ सर।
अभी समझा क्या तुम लोगों को? तो अगर मान लो आप लोगों को बोला, अगर आप लोगों को बोला प्रिपेयर पार्टनर कैपिटल अकाउंट, तो बना सकते क्या नहीं बना सकते?
Yes.
मैंने तो अभी तक कुछ सिखाया नहीं है, मैं सिर्फ लॉजिक बोला है। या फ्रॉम द, जैसे आप लोगों को ओपनिंग कैपिटल दिया है और कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको दी है और वहां पे बोला है find out the closing capital balance of mister X by preparing capital account, तो इतना तो समझता ना भैया, जो आइटम पार्टनर को मिल रहे वो राइट में, जो नहीं मिल रहे मतलब जो जा रहे वो लेफ्ट में, इसके टोटल में से ये टोटल माइनस करेंगे, will get this figure. Easy क्या टफ है बच्चों? ध्यान में आ रहा है क्या? बस इतना ही करना है हमको फाइनल अकाउंट्स में, पार्टनरशिप में, खत्म चैप्टर। बाकी की जो एडजस्टमेंट थी ना फाइनल अकाउंट्स की, जैसे सैलरी है मान लो, आपको क्या दिया रहेगा मालूम है क्या? क्वेश्चन कैसा आएगा? ऊपर दिया रहेगा आपको टीबी मतलब ट्रायल बैलेंस, ऐसा रहेगा कुछ, तो ऐसा भी हो सकता है या ऐसा भी हो सकता है ट्रायल बैलेंस। पता है ना आपको लेजर फॉर्मेट यानी जर्नल फॉर्मेट में भी ट्रायल बैलेंस होते हैं। कुछ याद आ रहा है क्या? हाँ मैं, अरे ऐसा अगर रहेगा तो यहाँ पे पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट ऐसा रहेगा ना। जैसे यहाँ पे तुम्हारे एसेट्स रहेंगे या एक्सपेंडिचर रहेंगे, यहाँ पे तुम्हारे लाइबिलिटीज रहेंगे या इनकम रहेंगे, बरोबर है गलत है? नीचे आप लोगों को क्या दिया रहेगा, ट्रायल बैलेंस के नीचे कुछ एडजस्टमेंट दी रहेंगे, बोलेंगे prepare the final accounts of the partnership. तो फाइनल अकाउंट करना मतलब क्या करना है, अलग है क्या कुछ? Trading account, profit and loss account and balance sheet ही बनाना है। अब एक बात बोलता सुनो, हम लोग ये पार्टनर कैपिटल अकाउंट जो है ना सर, ये हम तभी बनाएंगे जब क्वेश्चन में एक तो स्पेसिफिकली बोला यार बनाओ। तुम्हारी मम्मी तुमने बिना जिद किए हुए स्पेशल कोई डिश बनाती है क्या? सच्ची सच्ची बोलने का, झूठ नहीं बोलने का।
नहीं नहीं।
नहीं।
ये, ये सब मम्मियों का कॉमन है, राइट? सही क्या गलत है?
Yes sir.
मान लो तुम लोगों को आज है ना पाव भाजी खाने का बड़ा मन कर रहा है मेरा, तो रोज करता है, कल भी खाई थी आज भी खाऊंगा, जीवन ही पाव भाजी है मेरा, तो life is equal to pav bhaji, ठीक है। तो जब तक मैं मम्मी को जिद नहीं करता तब तक मम्मी नहीं बनता, वो, वो बात अलग है कि मैं रोज ही जिद करता, फिर मम्मी इसलिए नहीं बनाती, लेकिन आप समझ लो मेरी बात, मम्मी नहीं बना तो बाहर चुपचाप खा के चले जाता मैं घर पे, ठीक है, बोलना मत किसी को, हाँ ठीक है, सुनो मेरी बात, मम्मी नहीं देखती होगी आई होप मेरा लेक्चर ये, तो समझो यार, अगर स्पेसिफिकली बोला है ना तो बनाने का, लेकिन कभी कभी ऐसा होगा नहीं बोलेंगे वो, तो हमको ये देखना पड़ेगा आइटम कितने हैं पार्टनरशिप के अंदर। मतलब अगर मान लो कि क्वेश्चन वहां पे बोल रहा है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी है, इंटरेस्ट ऑन लोन भी है, ड्राइंग भी है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी है, प्रॉफिट भी है, एडिशनल कैपिटल भी है, तो फिर इतनी सारी, अगर सीधी बात है दोस्तों, अगर आप मान लो मम्मी को बोलोगे मम्मी आज खाने में तो क्या कर मालूम है क्या, गरम रोटी बना पहली बात तो, उसके साथ साथ है ना थोड़ा सा है ना टोमेटो और प्याज वाला मस्त सैलड बना, उसके साथ साथ ज्यादा नहीं लेकिन एक है ना मस्त बटाटे की ना अच्छी सब्जी बना एकदम फ्राई करके, ठीक है, उसके साथ साथ स्वीट में ना थोड़ा सा खीर बना दे यार, और अगर बटाटे की सब्जी रहेगी तो दो पूरी भी खा लूंगा। इतने सारे आइटम्स आपको मम्मी को बोले, मम्मी क्या बोलेगी, वाह वाह रुक जा, मैं उससे अच्छा पाव भाजी बनाती, बात खत्म कर दी। पाव भाजी मतलब कैपिटल अकाउंट बनाती। अरे तो सारे आइटम लाइबिलिटी में लिखने से अच्छा फिर एक काम करो कैपिटल में लिखो यार, वहां से फिगर उठा के डाल दो बैलेंस शीट में। तो अभी समझा कब बनाने का, क्या समझे आप लोग? पार्टनर कैपिटल अकाउंट कब बनाने का मुझे बताओ।
जब बोला गया रहेगा तब।
जब बोला गया रहेगा या बोला नहीं लेकिन चालाकी कर रहा है वो हमारे साथ, हमको देते टाइम में सारा कुछ दिया है गाँव भर का मसाला उसने, तो हम तभी भी बनाएंगे। अभी समझा क्या तुमको? लेकिन मान लो फॉर एग्जाम्पल है ना, हम लोगों को उन्होंने ना पार्टनर कैपिटल के रिलेटेड सिर्फ दो ही आइटम दिए, एक नेट प्रॉफिट दिया, दूसरा ड्राइंग दिया। मम्मी का फोन आया, सारंग आज रात को क्या बनाऊं खाने में? मैंने बोला कोई भी रोटी सब्जी बना दे यार चल जाएगा। तो वो केस में मम्मी ज्यादा टेंशन लेगी क्या, कैपिटल अकाउंट बनाएगी क्या मुझे बताओ? नहीं बनाएगी। मम्मी क्या करेगी, बैलेंस शीट में डायरेक्ट प्लस माइनस करके बात खत्म कर देगी। तो वैसे ही हमको समझना है। आई होप आप लोगों को मैं जो बोल रहा हूं ये आपको बहुत इजी लगता होगा, यस और नो? अभी समझा तुमको? अभी देखो,
Yes sir.
Yes sir.
अभी ये जो पार्टनर कैपिटल अकाउंट है ना, इसको मेंटेन करने के दो मेथड है, ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये समझ गए ना भैया, आप खुद के आज ऐसे पीठ थपथपाना, वाह I am so intelligent, ऐसे बोलना है आपको खुद को। लेकिन रुको अभी नहीं, समझने के बाद, ओके? हाँ देखो समझो मेरी बात को। अच्छा इतना झेपा है ना तुम लोगों को पक्का, जितना भी सिखाया, कोई टेंशन वेंशन नहीं है ना?
Yes sir.
अरे बुक आज घर पे जाके देख रहा, आप बोलेंगे क्या चिल्लर लिखा है सर बुक के अंदर।
Yes sir.
समझ रहे हो ना? बहुत इजी है, बहुत आसान है। मैं आपको बोलूं अकाउंट सब्जेक्ट बहुत इजी है बच्चों, आप चाह के भी उससे नफरत नहीं कर सकते हो। वो बोलते हैं ना, मन में हाँ है लेकिन होठों पे ना है, वैसे वाली बात हो जाएगी। आप चाह के भी नफरत नहीं कर सकते अकाउंट्स को, कर ही नहीं सकते नफरत आप। ध्यान में आ रहा है क्या? ऐसा बना दूंगा मैं, ध्यान में आ रहा है ना? आपकी फेवरेट, अगर मान लो आपने खाना खा के गए और मम्मी ने एक आधी आपकी एकदम फेवरेट डिश बनाई, तो भूख नहीं रहने के बाद फिर भी खाते क्या नहीं, वही सब बना दूंगा आपको अकाउंट से, ठीक है? तो ध्यान दो, सुनो। अभी देखो बच्चों, पार्टनर के ना कैपिटल को प्रिपेयर करने के या मेंटेन करने के दो मेथड्स होते हैं, ओके। पहला होता है वहां पे मेरा फिक्स्ड कैपिटल मेथड और दूसरा है तुम्हारा फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड, ओके। अभी क्या है समझो, मुझे एक बात बताओ, कोई भी इंसान पथ्य कब करता है रे? पथ्य समझता है तुम लोग, खाने पीने का पथ्य होता है, अरे ये खाने का ये नहीं खाने का, कब होता है वो?
Yes, yes sir.
Yes sir.
जब उसको कोई तो बीमारी रहेंगी या उसकी जिद रहेंगी, बराबर है क्या? तो उसी तरीके से ना फिक्स कैपिटल कब करना है मालूम है क्या?
Yes.
जब पार्टनर ये बोलता है कि मुझे ना साल के शुरुआत में मेरा जितना कैपिटल था ना उतना ही capital end of the year होना चाहिए। क्या बोलता है पार्टनर? भैया मेरा जो कैपिटल साल के शुरुआत में था उतना ही कैपिटल साल के एंड में भी होना चाहिए। पहिले एक लाख होते ना, वर्षाच्या शेवटी पण एकच लाख पाहिजे भाऊ मला। समझ रहे हो क्या आप लोग? तो यहाँ पे आप लोग कैपिटल में अगर प्लस माइनस करोगे तो एक लाख का एक लाख दिखेगा क्या? नहीं दिखेगा। तो इतना याद रखना दोस्तों कि फिक्स कैपिटल मेथड हम तब फॉलो करेंगे जब वहां पे ऐसा दिया होगा कि partner wanted to remain their capital same as opening capital, तब हम लोग ये मेथड से सॉल्व करेंगे कैपिटल अकाउंट को। समझ रहे हो? और अगर मान लो आप पे कुछ भी नहीं बोला है, क्वेश्चन इज साइलेंट, तो हम लोग वहां पे फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड को फॉलो करेंगे। आपको कोई बीमारी नहीं, कुछ भी ठूस सकते कि नहीं? आज मन किया गोलगप्पे खा लिए, कल मन के लिए मन किया आलू चाट खा लिया, कुछ भी खा सकते कि नहीं हम लोग? यस और नो? तो if question is silent we will use fluctuating capital method.
And if question is specifically asking for fixed capital then we will use fixed capital method. इतना समझा क्या नहीं समझा मुझे बताओ, पक्का क्लियर है यहाँ तक आप लोगों को?
यस।
Yes sir.
ठीक है, अभी समझो मेरी बात। देखो दोस्तों, जब भी हम लोगों को फिक्स्ड कैपिटल मेथड से, जब भी हम लोगों को फिक्स्ड कैपिटल मेथड से अपने पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को मेंटेन करने को बोला होगा, वो टाइम पे वहां पे हम लोग दो अकाउंट बनाते। कितने अकाउंट बनाते बच्चों? दो अकाउंट बनाते। पहला हम लोग वहां पे बनाते पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। पहला हम लोग क्या बनाते? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते। और दूसरा वहां पे हम लोग बनाते पार्टनर्स करंट अकाउंट। इतना समझा? फिक्स कैपिटल मेथड के अंदर कितने अकाउंट्स आते हैं बच्चों कैपिटल के रिलेटेड वाले? दो। पहला कौन सा रहेगा? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और दूसरा कौन सा रहेगा? पार्टनर्स करंट अकाउंट। ध्यान में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आई होप आप लोगों को सारी चीजें समझ में आती होगी। एक सेकेंड ना, मैं थोड़ा चैट सेक्शन एक बार देख लेता हूँ, मतलब इनको कोई डाउट वगैरह रहेगा तो देखेंगे। Guys I am extremely sorry, आप लोगों को ये लेक्चर के रिलेटेड कोई डाउट्स रहेंगे तो मैं आपको श्योर शॉट अभी रिस्पॉन्ड करूंगा, मतलब आप लोगों को मैं जवाब दूंगा। अगर आपको ये लेक्चर को छोड़ के आपके लाइफ का, करियर का कोई भी अगर डाउट रहेगा ना, तो ये मेरा नंबर है, आप ये नंबर के ऊपर मुझे आपकी जो चाहत है, आपके जो डाउट्स है, आप मुझे वहाँ पे व्हाट्सएप करके रखो। लेक्चर होने के बाद मैं आप लोगों को रिस्पॉन्ड कर दूंगा, वहाँ पे आप लोगों को रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा ना कि अगर मैं आप लोगों के अभी वो डाउट्स करते बैठूंगा ना तो मैं पढ़ा नहीं पाऊंगा, मैं मल्टीटास्किंग नहीं कर पाता हूँ यार, मैं एक टाइम पे एक काम करता हूँ, समझ रहे हो ना आप लोग। आप जैसा नहीं बाबा, पढ़ाई के टाइम पे चैटिंग भी चल रही है, दोनों नहीं जमता है मुझे। चैटिंग के टाइम पे चैटिंग, पढ़ाई के टाइम पे पढ़ाई, समझा कि मैं क्या बोल रहा हूँ? आप लोग भी वही करो, पढ़ाई के टाइम पे पढ़ाई, राइट। जो भी बच्चे वीडियो ऑफ करके बैठे, हिमांशु, नियति दीदी, हर्ष, साई दीदी, राठौड़ मैडम, क्या चल रहा है पर्दे के पीछे? ठीक है, वीडियो वीडियो ऑन करके बैठो बाबा। हिमांशु राजा, आत्तापासून तोंड लपवायसारखं काय असं झालंय तुझ्या आयुष्यात ज्याच्यामुळे तुला कॅमेरा बंद ठेवावा लागतोय?
सर नोट्स लिहित होतो.
ओ, मग कॅमेरा चालू ठेवला तरी लोट दिलं तरी चालेल मला, काही अडचण नाही बाया. मी तुला असं अजिबात नाही विचारणार तू खाली बघून, खाली बघ असं बघून बघून काय करतोय, मी अजिबात डाऊट नाही घेणार तुझ्यावर.
नाही सर, फोन ड्रॉप खाली खाली ठेवावा लागते ना.
हम्म, तू माझ्या लेक्चरमध्ये टरबूज, मोसंबी, संत्र, चिक्कू काही जरी खाल्लं तरी मला काही अडचण नाहीये. फक्त माझ्याकडं दोन्ही कान इकडे ठेव, म्हणजे एवढीच अपेक्षा आहे, बाकी काहीच नाहीये.
ये देखो यार, मैं आपको एक बात बोलूं क्या, आपको फील देना है मुझे, किसका, फेस टू फेस का, जो मैंने आपको चिल्ला चिल्ला के बोला था वीडियो में, बराबर है क्या? अगर आप लोग अगर वीडियो ऑन ही नहीं रखोगे दोस्तों तो मैं चाह के भी कुछ नहीं कर सकता हूँ। और आप कोशिश करना, अगर आप वीडियो ऑन रखोगे ना आपको ध्यान में आएगा फर्क क्या है, बरोबर है गलत है, सही क्या गलत है मुझे बोलो ना। अभी देखो शबनम दीदी के पीछे से कोई तो भी बार बार जा रहा है, जा रहा है, आ रहा है, लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब शबनम उधर ध्यान देगी तो मुझे बहुत दिक्कत होगी। देखो यार, मैं मेरे साइड से हंड्रेड परसेंट दूंगा, मैं एक चीज को बार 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 नहीं बोल सकता, ध्यान में आ रहा है, प्लीज ये मत करो। एक चीज को मैं बार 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 ये नहीं कर पाऊंगा आप लोगों को, क्योंकि क्या हो जाएगा ना, कंटेंट खराब हो जाता है फिर, राइट। तो ये आपकी इच्छा है, आप अभी मैच्योर्ड हो यार, क्या करना है क्या नहीं करना है, क्या सही है क्या गलत है, क्या अच्छा है क्या बुरा है, आपको समझ में आता है। तो अगर कोई टीचर आपको अगर बोल रहा है कि ये करो ये मत करो, तो मेरा क्या काम है, मैं आपको बोलूंगा भैया आगे गड्ढा है वहां पे मत जा, एक बार तीन बार दो बार तीन बार, मैं आपको दस बार बोलूंगा, लेकिन उसके आगे मेरा भी तो कुछ है क्या नहीं है। फिर उसके आगे मैं क्या बोलूंगा, तू तुझा गोंधळ घाल, तुला काय करायचं ते कर। समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? क्योंकि वो कहावत है ना, गाढवा पुढे वाचली गीता कालचा गोंधळ बरा होता, बरोबर है क्या गलत है मेरी बात, राइट? तो क्या है कि एक चीज को बार बार बोलने में मजा नहीं है यार। आप लोगों को सच्ची कुछ लाइफ में करना है ना, तो आप लोगों से जो एक्सपीरियंस लोगे ना, आपको जब कुछ बातें बोलते हैं ना, वो सुनने में ज्यादा भलाई है, ऐसा मुझे लगता है। मैं यहाँ पे कोई बहुत ज्यादा ज्ञान या भंडार आपको नहीं देने वाला हूँ बाकी के रिलेटेड चीजें वाली, बट आप समझ लो मैं क्या बोल रहा हूँ, इससे आपको फायदा होगा। जो मेरी बात पहले दिन से आखिरी दिन तक सुनेगा, हर एक लेक्चर अटेंड करेगा, जितना काम बोल रहा हूँ उतना करेगा ना, किसी की ताकत नहीं आपको आउट ऑफ मार्क्स आने से रोक सकता है। भला आउट ऑफ क्यों लाने हैं? एटीट्यूड के लिए। भंगार मार्क लाके भी लोगों को बोलना पड़ेगा मुझे साठ टक्के है बारहवीं में, ये बोलना अच्छा लगेगा अनवी दीदी, क्या लोगों को 95% बोलना अच्छा लगेगा? तुझे क्या अच्छा लगेगा बोल? देख बारहवीं के रिजल्ट से सिर्फ एडमिशन को फायदा होता है कॉलेज में, लेकिन एटलीस्ट अपने एक स्टेटस रहेगा कि नहीं रहेगा सोसाइटी में। कल जाके पूछेंगे क्या रे काय किती दिवे लावले, काय नाही फक्त शहाण्णव टक्के आणले, सामने वाला चुप, बात खत्म।
मेरे बेटे का ट्यूशन
और करना है ना तो अच्छे से करना है, तो करना ही नहीं, मेरा ये बोलना है। क्या बोलती तू ऋतुजा दीदी, सही गलत है? टेबल टेनिस जब खेलने को जाती है तो ऐसे टेबल टेनिस खेलती है, ऐसे बयस खेलती क्या मुझे बता, क्या एकदम जोश से खेलती है?
सर
तो सारी जो चीजें है ना एकदम एनर्जी से करनी है बॉस।
जोश से खेलती है।
पढ़ाई करोगे ना दो ही घंटा पढ़ो, लेकिन ऐसा पढ़ो ना कि आपने जैसा कोई नहीं पढ़ सके, उसमें मजा है। ध्यान में आ रहा है क्या तुम लोगों को?
देखो समझने वाले को इशारा काफी है दोस्तों, तो आपके सामने ऐसा कंदील लेके खड़ा रहूंगा तो भी आंखें बंद करोगे तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, राइट। छोड़ो वो बातें। तो मैं था पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के मेथड्स के ऊपर। अगर फिक्स कैपिटल रहेगा तो दो अकाउंट बनाने के, पार्टनर कैपिटल, पार्टनर करंट, और अगर कुछ नहीं बोला है तो फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड रहेगा। तो in the case of fluctuating capital method बच्चों, we will make only one account या we will prepare only single account. वो कौन सा रहेगा? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। समझा क्या तुमको? अभी कभी कभी है ना वो बड़े चतुराई करेंगे क्वेश्चन में आप लोगों के साथ, ठीक है। क्या करेंगे मालूम है क्या? क्या आप जानना चाहोगे ये बात? ठीक है, देखो आप लोगों को है ना वो देते टाइम देंगे ट्रायल बैलेंस। क्या देंगे बच्चों? ट्रायल बैलेंस देंगे। और ट्रायल बैलेंस के अंदर उन्होंने वहां पे आपको एक्स का करंट अकाउंट दिया रहेगा। क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है, पार्टनर का कैपिटल का फिक्स मेथड है क्या फ्लक्चुएटिंग है, लेकिन ट्रायल बैलेंस में करंट अकाउंट दिया है उन्होंने। मतलब क्या बोलना चाहता है रे वो? करंट अकाउंट आपकी जिंदगी में कब आएगा मुझे बताओ? जब कैपिटल फिक्स रखना है तब आएगा। तो क्वेश्चन में कभी-कभी पार्टनर के कैपिटल को मेंटेन करने के मेथड के बारे में दिया भले ही नहीं रहेगा, लेकिन अगर करंट अकाउंट रहेगा मतलब वो आप लोगों को समझना चाहिए, इशारा दे रहा है वो। हाँ, ध्यान में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो वो केस में भी हम लोगों को फिक्स कैपिटल मेथड को फॉलो करना पड़ेगा। अभी समझा? यहां तक कोई डाउट अगर रहेगा बच्चों तो आप मुझे पूछो जल्दी से। चलो कोई डाउट है आप लोगों को यहां तक? क्या सारी चीजें समझ में आ गई मुझे बताओ? पक्का क्लियर एकदम अच्छे से? तो क्या हम अभी तक जो पढ़ा उसको दो मिनट में रिवाइज करें, चलेगा पक्का? ओके। देखो यार, सबसे पहले मैंने आप लोगों को जब लेक्चर चालू किया था वो टाइम पे मैंने आप लोगों को पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट्स में लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ाया था वो बोला। उसके बाद मैंने आप लोगों को आज नया टॉपिक चालू किया था पार्टनरशिप डीड। मैंने आप लोगों को बोला था कि जब भी पार्टनर्स के बीच का एग्रीमेंट अगर लिखा हुआ रहेगा, वो डॉक्यूमेंट जो रहेगा उसको पार्टनरशिप डीड बोलेंगे, जिसको हम आर्टिकल्स ऑफ पार्टनरशिप भी बोलते हैं। उसके अंदर वहाँ पे सौ रुपये का स्टैम्प पेपर बताया था, उसके अंदर बहुत सारे कंटेंट बताए थे। उसके बाद मैंने आप लोगों को यहाँ पे मेथड्स ऑफ पार्टनर कैपिटल बताया, जहाँ पे मैंने आप लोगों को ये बोला मेथड्स ऑफ पार्टनर कैपिटल मतलब क्या, पार्टनर के कैपिटल को मेंटेन करने के कुछ तरीके होते हैं, वो इसलिए करने क्योंकि बैलेंस शीट गंदा नहीं दिखना चाहिए, उसके रीजन मैंने आप लोगों को बोल दिए थे। वहां पे पार्टनर कैपिटल को मेंटेन करने के दो मेथड्स होते हैं, पहला फिक्स कैपिटल, दूसरा फ्लक्चुएटिंग। अगर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बोला होगा तो fluctuating capital method will become applicable, but fix capital method दो केस में आएगा, अगर क्वेश्चन में बोला होगा तो, या ट्रायल बैलेंस में आप लोग करंट अकाउंट दिया होगा तो। इतना मैंने आप लोगों को पिछले एक घंटे से बोल रहा हूं। अरे पटता क्या नहीं पटता तुमको? जमे ना पक्का? और इसके साथ साथ मैंने आप लोगों को provisions of Indian partnership act बोला, यस और नो? अभी अपन क्या करते, मैं आप लोगों को है ना कुछ क्वेश्चंस पूछता हूं आज जो मैंने आपको सिखाया उसके ऊपर।
ए देखो, हम लोगों को कोई गड़बड़ नहीं है बच्चों, प्लीज मेरी बात समझो। ये चीजें है ना अच्छे अच्छे को नहीं समझ में आती है, तुमको समझा तो तुम बहुत होशियार है, पहले खुद की पीठ थपथपाओ, हम बहुत होशियार है, अच्छी बात है, ध्यान में आ रहा है। अरे यार खुद को अप्रिशिएट करना सीखो अभी आप लोग, राइट। अगर आप कोई लाइफ में अच्छी बात कर रहे हो तो खुद को खुश रखने के लिए करना पड़ता है, दूसरे तो सिर्फ टांग खींचते दोस्तों हमारी। हम लोगों को लाइफ में आगे जाना है, कुछ अगर अपन अच्छा कर रहे हैं, हमको समझ में आ रहा है तो खुद को अप्रिशिएट करने में कोई गलत नहीं है। लोगों को पार्टी देने से अच्छा अगर आपने अच्छी पढ़ाई की आज, आपका अच्छा सा सारी चीजें हुई, टारगेट कंप्लीट हुआ, जाके बीस रुपया का कुल्फी खा क्या हो ना, किसने मना किया है? ध्यान में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं तो खुद करता हूँ बॉस, अगर मैंने अच्छा काम किया छह दिन में मस्त सातवें दिन होटल में जाता हूँ, एकदम दबा के खा लेता हूँ, टेंशन नहीं है। अपने लाइफ का एक ही उसूल है, खुश रहने का, बस बात खत्म। यस और नो? ध्यान में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो अभी कैसा है देखो, मुझे एक बात बोलो, provisions of Indian Partnership Act कब एप्लीकेबल होगा बच्चों? बोलो मुझे। Provisions of Indian Partnership Act कब एप्लीकेबल होगा? हम लोगों को वो प्रोविजंस कब फॉलो करने पड़ेंगे? मैं सिखाया आप लोगों को।
जब पार्टनरशिप डीड में नहीं बोला रहेगा वो।
एक तो पार्टनरशिप डीड ही नहीं है, या पार्टनरशिप डीड है लेकिन उसमें लिखा नहीं है, तब करेंगे फॉलो, ठीक है। अच्छा अभी सुना, मान लो हमारा पार्टनरशिप डीड नहीं है, एकदम सोपा कर देता, तो प्रोविजन फॉलो करना पड़ेगा। अच्छा प्रोविजन क्या बोलता है? प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कैसे होना चाहिए?
इक्वल।
वेरी गुड, इक्वल होना चाहिए। क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने का क्या हमने पार्टनर को? नहीं देने का, not allowed.
नहीं।
Interest on drawing, interest on drawing कितने महीने का करूँ रे मैं? डेट ऑफ ड्राइंग नहीं पता है कितने महीने,
सिक्स मंथ।
Six months.
छह महीने,
Six month.
Six month
एकदम बराबर। अच्छा लोन के ऊपर का इंटरेस्ट कितना परसेंट?
Six percent.
six percent minimum
अच्छा देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा पार्टनर को?
देना पड़ेगा।
कौन देगा इंटरेस्ट ऑन लोन? कौन किसको देगा?
पार्टनर देगा बिजनेस को।
येड़ा हो गया तू, बिजनेस देगा पार्टनर को।
बिजनेस
अरे आवला हो गया कि तू? इंटरेस्ट ऑन लोन यार बिजनेस देगा पार्टनर को, मजाक कर रहे हो क्या आप मेरे साथ? समझा क्या? अच्छा कितना परसेंट देना पड़ेगा?
Six percent.
यानी एग्रीमेंट में, यानी एग्रीमेंट में मैंने दस टक्का लिख के रखा है तो भी छह टक्का देना पड़ेगा,
Six percent.
नहीं, जो एग्रीमेंट में
तो कितना देने का? दस टक्का
टेन
वही
देने का।
परसेंट
दस टक्का।
समझा क्या? वो एकदम भारी बाबा, बात खत्म। अच्छा एग्रीमेंट नहीं है, सैलरी कमीशन देना पड़ेगा क्या फिर पार्टनर को हम लोगों को? एग्रीमेंट नहीं है।
नहीं। नहीं, नहीं देने का।
ओ अच्छा एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट है, लेकिन सैलरी कमीशन के बारे में लिखना ही भूल गए हम लोग। देने का क्या सैलरी कमीशन?
तो भी नहीं देने का।
अच्छा सुनो ना, सुनो ना मेरी बात, इन।
पार्टनरशिप डीड है, लेकिन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में लिखना भूल गए हम लोग। कितना दूं?
नहीं
फिफ्टी फिफ्टी है गलत आंसर तुम्हारा, इक्वल है करेक्ट आंसर है। अगर चार पार्टनर रहेंगे तो पचास पचास दोगे क्या?
नहीं इक्वल देंगे।
आप लोगों का आंसर इक्वल ही होना चाहिए। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? पक्का क्लियर है? तो एक काम करना आज दोस्तों, जितना भी मैंने आप लोगों को ज्ञान दिया ना आज, वो सारी चीजें एक बार अच्छे से रिवाइज करके आना। क्या बोल रहा हूं मैं? फिर कल हम लोग है ना सिखाएंगे बनाना। <laughs> बनाना मतलब क्या? पार्टनर कैपिटल अकाउंट को किस तरीके से बनाना है, फिक्स कैपिटल मेथड में किस तरीके से चीजें होगी, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में किस तरीके से चीजें होगी, ये हम सब देखने वाले। ओके, अभी देखो यार, मेरा जो लेक्चर है ना होता है मंडे से लेके फ्राइडे तक। मेरा जो लेक्चर है मंडे से फ्राइडे तक होगा, राइट? सैटरडे संडे मेरा लेक्चर नहीं होगा। आप लोगों को ये जो टाइम टेबल मैंने दिया हुआ है Navodaya Batch का, आप लोगों ने देखा है टाइम टेबल को एक बार आंखें खोल के देखो। वैसे अपना accounts का टाइमिंग सात से आठ है, लेकिन मैंने आपको ये बोला हुआ है कि जब तक मैं दूसरे सब्जेक्ट स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ तब तक मैं आप लोगों का सिक्स फिफ्टीन लेक्चर लूंगा। ओके, मैं आप लोगों के बाकी के सब्जेक्ट्स है ना, मैं आपको डेट बोल देता हूँ, एक सेकंड रुको बस। आ, आज कितना तारीख है? बारह है ना। लगभग मैं आप लोगों का हम्म, एक आधा वीक जाने देते थोड़ा सा, फिर लेंगे, कोई गड़बड़ नहीं है। अरे हो जाएगा भैया, तुम्हारे यूटी के पहले मेरा बहुत सारी चीजें हो जाएगी कवर, टेंशन मत लो, राइट? मैं आप लोगों को डेट ग्रुप में डाल दूंगा, जो भी रहेगा, या अपना टाइम टेबल रहेगा। अभी देखो यार, मैं क्या कर रहा हूँ, दो दिन आप है ना मस्त आप लोगों को नोट्स आने दो। मेरे जो नोट्स है ना, वो ये वाले नोट्स मैंने आपको कुरियर किए हैं। ऐसा क्या कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं क्या मेरे साथ? जिसने एडमिशन लिया उसको सबको बुक्स कुरियर हो गई है, कुछ लोगों की बाकी वो आज हो जाएगी, राइट? तो आपको बुक्स मिलने दो। कैसा है, आप लोग वहां पे मार्किंग कर सकते हो, समझ रहे हो ना मेरी बात, हाईलाइट करना। तब तक आप लोग क्या करो, हाईलाइटर लेके आओ अच्छे से, एक मस्त वाला मोटा वाला रजिस्टर लेके आओ, दो तीन कलर के पेन लेके आओ, बॉल पेन, नॉर्मल जो अपना पेंसिल होता है वो लेके आओ, बड़े दो स्केल लेके आओ। मैंने आपको बोला है कैलकुलेटर अलाउड नहीं है आपको, मैं वापस बोल रहा हूँ, कैलकुलेटर का यूज नहीं करना है। अब भी अगर आप लाइफ इजी करना चाहोगे एग्जाम में गड़बड़ हो जाएगा। मैं वापस बोल रहा हूँ, प्लीज आप लोग कैलकुलेटर यूज मत करना दोस्तों ट्वेल्थ में। मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, अब भी क्या होता है ना, अपन करते फटाफट टैली करने के लिए, एग्जाम में होने वाला है क्या? समझ रहे हो ना मेरी बात यार, मैं क्या बोल रहा हूँ?
आप लोगों को एग्जाम में तलवार से लड़ना है और अब भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो डंडे से, कुछ फायदा है क्या उसका? तो प्रैक्टिस ही गलत होगा तो रिजल्ट भी गलत क्या आएगा। बात समझो मेरी, मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान में, ध्यान में आ रहा है तुमको?
Yes sir.
डांस के कंपटीशन के लिए कबड्डी का प्रैक्टिस करके कोई मतलब नहीं है। तो वैसे ही कैलकुलेटर अगर हमको अलाउड ही नहीं तो कैलकुलेटर यूज अभी से करना ही नहीं, बात खत्म। समझा ना मैं क्या बोल रहा हूँ? तो प्लीज उतनी मेरी बातें मानो, तब तक आप लोगों को नोट्स मिल जाएंगे। दो दिन थोड़ा सा मस्त इंतजार करो आप लोग आने वाले सेशन का अपने। मंडे से फिर आप लोगों के कंटिन्यू लेक्चर चालू हो जाएंगे वापस। मंडे को शाम को हम लोग सिक्स फिफ्टीन मिलेंगे। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday आपको पका दूंगा मैं पाँच दिन में, उतना सारा पढ़ा दूंगा ना कि आप खुद बोलेंगे सर बस ना सर कितना पढ़ाएंगे। समझा क्या? मेरे को नोट्स का मेन टेंशन है, आप लोगों को बुक्स एक बार मिल जाएगी ना तो मुझे कोई टेंशन नहीं रहेगा। ओके, तो एक काम करना, दो दिन आप लोग क्या करो, मैंने आपको जितना भी पढ़ाया हुआ है वो एक बार रिवाइज कर लो, थोड़ा सा बुक्स वगैरह, और टेक्स्ट बुक लेके आना। मेरे नोट्स भले आपको मिले या मिलेंगे, लेकिन टेक्स्ट बुक फिर भी लेके आना। क्यों मैं बोल रहा हूँ इसलिए लेके आने का, समझा ना? बहुत ज्यादा नहीं है, चार पांच सौ रुपया का इन्वेस्टमेंट है। ये जो है ना तुम्हारी महाराष्ट्र गवर्नमेंट के अकाउंट्स की टेक्स्ट, और थोड़ा है ना वो देखना प्रिंट कब का है, तो तुम्हारा दुकानदार तुमको पुराना वाला चिपका देगा, वैसे मत करना। नया लेना, सेकंड मत लेना। ओए आईफोन लेते नया और बुक्स लेंगे सेकंड, उठा के आपटूंगा तुम लोगों को मैं वहां पे। नई बुक्स लेना सारी, जो भी है पढ़ने में अच्छा लगता है, ठीक है, समझ रहे हो आप लोग। थ्योरी सब्जेक्ट के लिए जो दो सौ पेजेस की नोटबुक आती है ना उतनी करना, उसमें ज्यादा मत करना। अकाउंट्स के लिए मोटे मोटे जो नोटबुक है वो बनाना, राइट। तो आज के लिए अपन यहाँ पे रुकते हैं। मैं वापस बोल रहा हूँ, मेरा अगला वाला जो लेक्चर होगा मंडे को होगा। मैंने आपको उसका रीजन बोल दिया है, मुझे कोई काम नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कल नहीं लेना चाहता, मैं ले सकता हूँ, बट क्या होगा ना, मार्किंग नहीं कर पाओगे तो गड़बड़ हो जाएगा, राइट। ओके, तो मंडे से फिर आप लोगों के कोई भी छुट्टी नहीं होगी आप लोगों को। आप पहले ही किधर घूमने का है, कल परसों दो दिन घूम के आओ, मतलब मंडे से आप लोग अच्छे से पूरे फ्रेश माइंडसेट से पढ़ सको, राइट। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया हो गया कि ये इंसान कैसे पढ़ाता है, समझा ना? मजा आएगा आपको, टेंशन मत लो, राइट। ओके चलो, तो दैट्स इट फॉर टुडे। आप लोग अगर अच्छा लगे तो मुझे कमेंट जरूर करना, व्हाट्सएप पे बोलना आज का आपको लेक्चर कैसा लगा। ओके, जो जी मीट वाले बच्चे जो यूट्यूब पे देख रहे हैं, आप मुझे कमेंट करो। मैं वापस बोल रहा हूँ, ये जो बैच है ज्वाइन करो, यूट्यूब पे है कंटेंट, मैं नहीं नहीं बोल रहा हूँ, बट अगर आप लोगों को कोई इशू नहीं होगा फाइनेंशियली, मैं आपको क्लियर बोलता हूँ दोस्तों, तो प्लीज ये बैच में आप लोगों का बेस्ट इन्वेस्टमेंट होगा, ये आपको मैं इतना बोल सकता हूँ, ठीक है। और जो जीमीट वाले बच्चे, अगर आपको अच्छा लगता है, आप आपके फ्रेंड्स को रेफर करना, ओके, तो उनका भी फायदा होगा, ऐसे मुझे लगता है। ओके चलो, thank you so much then दोस्तों, मिलते हैं फिर अपन वहाँ पे मंडे को शाम को सिक्स फिफ्टीन। तब तक ग्रुप में एक्टिव रहो, आप लोगों को बाकी की जो, जो अपडेट्स है वो अपने ग्रुप में मिल जाएंगे। ओके, बाय बाय, टाटा।
अरे बाय तो करो,
Bye sir.
Sir
Bye sir.
Bye
Bye bye.
recorded video ॲपमध्ये कुठून मिळतात?
sir, bye.
ग्रुपवर तुम्हाला नोटिफिकेशन टाकतो मी त्याचं, ग्रुपवर अपडेट देतो मी।
चालेल.
ओके, चलो बाय।
ओके. बाय.